नमस्कार दोस्तों, ias prep academy के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। साथ में उन सभी कोर्सों में स्वागत करता हूं जो ias prep academy और uppsctarget.com पर चल रहे हैं। अगर आपने इसमें पार्टिसिपेट किया है, इन कोर्सों को लिया है, तो मैं उसमें आपका स्वागत करता हूं। और ये जो करेंट अफेयर की क्लास है, ये फरवरी माह के संपूर्ण करेंट अफेयर की क्लास है। फरवरी माह के जितने भी प्रश्न हैं उनको इसमें शामिल करने की कोशिश की गई है। और इसमें मैं जो डिस्कशन करूंगा आपके सामने वो उत्तर तो बताऊंगा ही, साथ में व्याख्या सहित इसका एक्सप्लेनेशन होगा, जिससे आपके कई प्रश्न तैयार हो जाएंगे। इसका पीडीएफ जितने भी कोर्स लोगों ने लिए हैं उनको दे दिए जाएंगे। और इससे पहले जनवरी और दिसंबर का भी कंप्लीट करेंट अफेयर हो चुका है, उसका पीडीएफ आपको दिया जा चुका है। सही से पढ़ते रहिए। मैं om pandey, आपका गाइड, आपका दोस्त। चलिए शुरू करते हैं और लेते हैं पहला प्रश्न। नवीनीकरण ऊर्जा मंत्रालय द्वारा ग्रिड आधारित सौर ऊर्जा संयंत्र स्थापित करने संबंधी योजना का नाम क्या है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस योजना का नाम है कुसुम। कुसुम जो योजना है इसका फुल फॉर्म है किसान ऊर्जा सुरक्षा एवं उत्थान महाअभियान। और इस योजना के तहत प्रत्येक ग्रामीण इलाके में 2 मेगावाट क्षमता की सौर ऊर्जा संयंत्र को ग्रिड से जोड़े जाने का काम किया जाना है। और इसके तहत किसान बिजली वितरण कंपनियों को अधिशेष विद्युत बेचकर अतिरिक्त आय प्राप्त करने का मौका मिलेगा, जिससे कि उनकी आय बढ़ेगी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय खेल 2022 का आयोजन किस राज्य में किया जाएगा? तो ये आयोजन जो है वो हो रहा है मेघालय में। कहां पर? मेघालय में, ठीक है। और 15 फरवरी को खेल और युवा मामले का जो मंत्रालय है उसने राष्ट्रीय खेल 2022 का शुभंकर के रूप में धूमिल तेंदुआ का चयन किया। कौन सा? धूमिल तेंदुआ, ध्यान रखिएगा, तेंदुआ है और ये कैसा है? धूमिल तेंदुआ, इसका चयन किया। और इसमें यह तय किया गया कि 2022 में मेघालय में ये खेल आयोजित होगा और 22 में मेघालय अपनी स्थापना के 50 वर्ष पूर्ण होने के अवसर पर कार्यक्रम भी स्थापित करेगा। उसकी स्थापना के 50 वर्ष पूरे होंगे। ये जो धूमिल तेंदुआ है इसको अंग्रेजी में क्लाउडेड तेंदुआ भी कहते हैं। जंगली बिल्लियों में से एक प्रजाति है। गारो, खासी और जैंतिया हिल्स के जो एरियाज हैं वहां पर ये पाई जाती है। अगला प्रश्न है, हाल ही में भारतीय वैज्ञानिकों ने पश्चिम बंगाल के जलातपाड़ा और बुक्सा नेशनल पार्क में डिप्रेस्ड कलामी नामक एक नई प्रजाति खोजी है पौधे की। ये राष्ट्रीय पार्क किस राज्य में स्थित है? यानी कि जो जलातपारा है और जो बुक्सा नेशनल पार्क है ये किस राज्य में स्थित है? और इसका सही उत्तर है, आप लोग जान गए होंगे, ये उत्तर है पश्चिम बंगाल।
पश्चिम बंगाल में दोनों राष्ट्रीय पार्क हैं, आपको ध्यान रखना है। और भूटान से सीमा भी मिलती है इनकी। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ये इंपॉर्टेंट हो जाते हैं इस कारण से। भारतीय वैज्ञानिकों ने पश्चिम बंगाल के इस जलातपाड़ा और बुक्सा नेशनल पार्क में डिप्रेस्ड कलामी नामक एक नए पौधे को खोजा है। एक छोटी सी झाड़ी होती है जो 1 मीटर की लंबाई तक बढ़ती है और इसका नाम जो कलामी रखा गया है, ये हमारे जो भूतपूर्व राष्ट्रपति रहे, अब नहीं है वो, अब्दुल कलाम साहब, उनके नाम पर ये रखा गया है। आगे बढ़ने से पहले मैं अपनी टीम की तरफ से एक सूचना देना चाहता हूं। ro aro 2016 का जो एग्जाम होने वाला है 3 मई को, इसका कोर्स हम लोगों ने लॉन्च किया है। इसके लिए जीएस का फुल कोर्स, हिंदी का फुल कोर्स और टेस्ट सीरीज, ये 3 प्रोग्राम हैं। तीनों प्रोग्रामों के बारे में आपको अगर कुछ भी जानना है तो आप हमारी साइट www.uppsctarget.com को विजिट करिए और ias prep academy search करिए प्ले स्टोर पर, उस पर भी आप जाकर सर्च कर सकते हैं, देख सकते हैं। प्ले स्टोर पर जाकर हमारे ऐप को डाउनलोड कीजिए, वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें आपको अब अपडेट हो गई हैं और अब वहाँ पे मुफ्त में भी बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी। डेली का न्यूज़पेपर भी वहाँ है, साथ में सिलेबस है या कोई भी ओल्ड ईयर पेपर है, ये सारा कुछ वहाँ मिल जाएगा। तो वहाँ पर जाकर आप उन कोर्स को परचेज कर सकते हैं, ले सकते हैं। बहुत ही अच्छे तरीके से उनको तैयार किया गया है, बहुत कम पैसे में उसको दिया जा रहा है, तो आप इसको ले सकते हैं। ये सूचना थी हमारी टीम की तरफ से। अगला प्रश्न है, जीएसटी लागू होने के कारण अब एक औसत घर कितने प्रतिशत बचाता है? क्या बचत की बात हो रही है तो जीएसटी जब से लागू हुआ है तो अभी सर्वे में बताया गया कि एक औसत घर की जो इनकम है, बचत है, उसका 3% वो मतलब इनकम का बचाने लगा है। इतना बचत होने लगी है, ये पूरे देश का औसत है। अगला प्रश्न है, भारतीय नौसेना द्वारा सबसे बड़े बहुपक्षीय नौसेना अभ्यास का आयोजन हिंद महासागर में किया गया, इसका नाम क्या है? इसका नाम है मिलन 2020। ये जो बहुपक्षीय अभ्यास है इसमें 42 देशों की सेनाओं ने भाग लिया और यह अभ्यास पहली बार नहीं हो रहा है। 1995 में सबसे पहले यह अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में आयोजित हुआ था, वहां होता रहा है। लेकिन इस बार इंपॉर्टेंट यह है कि यह विशाखापट्टनम के नजदीक इसको आयोजित किया गया था। तो अब की बार अंडमान और निकोबार द्वीप समूह नहीं, विशाखापट्टनम, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न, तो यहाँ पे मिलन 2020 है, ए ऑप्शन इसका करेक्ट है। हाल ही में किस कंपनी द्वारा direct speech to speech translation system सेवा प्रारंभ की गई? ये कौन सी कंपनी है? ये कंपनी है गूगल, है ना। गूगल बाबा के बारे में आप जानते ही हैं, कुछ भी है अब गूगल पे खोज लो, कुछ भी। तो गूगल की इस मौखिक संचार प्रणाली का नाम जो रखा गया है ट्रांसलेट्रोट्रॉन रखा गया है। क्या नाम है इसका? ट्रांसलेट्रोट्रॉन। तो ट्रांसलेट्रोट्रॉन नाम भी याद रखिएगा, ठीक है। और ये गूगल की सेवा है और इसमें किसी भी भाषा में आप बोलेंगे तो दूसरी ऐच्छिक भाषा में ये उसका सटीक अनुवाद करता है। वैसे सटीक ये लिख तो रहे हैं लेकिन अनुवाद बड़ा अजीब करता है, लेकिन अब जो टेक्नोलॉजी है अपने पास उसमें सबसे सटीक यही करता है।
अगला प्रश्न है, विश्व स्वास्थ्य संगठन ने कोरोना विषाणु द्वारा जनित बीमारियों को आधिकारिक नाम प्रदान किया, क्या नाम प्रदान किया है? तो इसका नाम कोविड-19 प्रदान किया गया है। बी ऑप्शन इसका सही है। ये नाम दिया है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन यानी WHO ने। ये जो कोविड-19 है ये 2019 में स्टार्ट हुआ था, इसलिए इसमें 19 लगा हुआ है, ये ध्यान रखिएगा। और अभी ये जो नामकरण किया गया है ये विश्व पशु स्वास्थ्य संगठन World Organisation for Animal Health और खाद्य एवं कृषि संगठन के द्वारा 2015 में एक जारी किया गया था दिशा निर्देश, उसके आधार पर उसी के अंतर्गत ये नामकरण किया गया है। भारत में प्रथम राष्ट्रीय जैविक खाद्य महोत्सव का आयोजन निम्नलिखित में से कहाँ किया गया? तो ये जो आयोजन हुआ है वो आयोजन हुआ है 21 से 23 फरवरी के बीच में नई दिल्ली में। सी ऑप्शन इसका करेक्ट है। इस महोत्सव का मुख्य उद्देश्य था जैविक उत्पादों के उत्पादन को बढ़ावा देना और भारत इस समय देखा जाए तो विश्व स्तर पर 9वां स्थान रखता है कृषि जैविक बाजार में, है ना। जैविक बाजार की अगर बात करी जाए एग्रीकल्चर की तो 9वां स्थान ये रखता है। 1.7 मिलियन टन जैविक खाद्य पदार्थ का उत्पादन भारत इस समय करता है। अगला प्रश्न है, हाल ही में निम्नलिखित में से किस भारतीय हॉकी टीम के खिलाड़ी को अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ द्वारा प्लेयर ऑफ the year 2019 घोषित किया गया? तो ये खिलाड़ी हैं मनप्रीत सिंह। बी ऑप्शन इसका करेक्ट है। अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ ने इनको चुना है और ये खिताब प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय हॉकी खिलाड़ी हैं मनप्रीत सिंह। वर्ष 2016 में सुल्तान अजलान शाह कप में सर्वश्रेष्ठ खेल कौशल इन्होंने दिखाया था, तो सर्वश्रेष्ठ खेल कौशल और देशभक्ति के लिए मनप्रीत सिंह को याद किया जाता है और इनको अभी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हॉकी महासंघ के द्वारा प्लेयर ऑफ the year 2019 का पुरस्कार भी प्रदान किया गया है। विश्व मौसम विज्ञान संगठन द्वारा इतिहास में पहली बार अंटार्कटिका में अधिकतम तापमान दर्ज किया गया। यह तापमान कितना दर्ज किया गया है? तो ये 20.75 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है। ए ऑप्शन करेक्ट है। यहाँ के हिसाब से आपको लग रहा होगा ये कोई बहुत ज्यादा तापमान नहीं है, लेकिन अंटार्कटिका के हिसाब से ये बहुत ज्यादा तापमान है क्योंकि वहां पर निगेटिव में तापमान रहता है और अगर इतना तापमान बढ़ जाएगा, इससे पहले 1982 की अगर मैं बात करूं तो 1982 में 18.3 डिग्री सेल्सियस तापमान वहां पर रिकॉर्ड किया गया था, जो अभी तक का सबसे ज्यादा था। अब यहाँ पर 20.75 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान रिकॉर्ड किया गया है। अगर अंटार्कटिका में इतना ज्यादा तापमान बढ़ेगा तो आपको ध्यान रखना चाहिए 70% ताजा पानी पूरे विश्व का वहां पर पाया जाता है, उसका भंडार वहीं पर है। इतना तापमान होगा, बर्फ पिघलेगी, बर्फ पिघलने के कारण जितने भी द्वीपीय देश हैं उनका जीवन जो है वो संकटमय हो जाएगा, क्योंकि इतनी बर्फ पिघलने के बाद समुद्र का जो स्तर है वो 50 से 60 मीटर तक बढ़ जाएगा और 50 से 60 मीटर तक बढ़ेगा तो जो पास के तटीय इलाके हैं वहां पर समुद्र का जल प्रकोप फैलाएगा, सब बेकार कर देगा, उथल पुथल हो जाएगी।
हाल ही में विश्व बैडमिंटन महासंघ द्वारा बैडमिंटन खेल के कितने नए प्रारूप जारी किए गए? तो अभी तक जितने भी प्रारूप होते थे उसके बाद में दो नए प्रारूप और जारी किए गए हैं। बी ऑप्शन इसका करेक्ट है। ये जो दो नए प्रारूप हैं इनमें एक है एयर बैडमिंटन, क्या है? एयर बैडमिंटन, और एक है ट्रिपल्स। ये दो प्रारूप लॉन्च किए गए हैं, नए दो प्रारूप ये जारी किए गए हैं। ये जो एयर बैडमिंटन है ये खेल के मैदानों, उद्यानों, पार्कों, सड़कों, समुद्र तटों जैसे सख्त घास और रेत की सतहों पर खेला जाता है, जहां हवाओं की रफ्तार 12 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से अधिक होती है, वहां पर इसको एयर बैडमिंटन को खेला जाता है। ठीक है। और जो ट्रिपल्स है ये कुल 3 खिलाड़ियों की टीम के बीच में खेला जाता है और प्रत्येक टीम में कम से कम एक महिला एथलीट होती है। तो आपसे इंटरव्यू में अगर आपने कहीं हॉबी बता दिया कि बैडमिंटन हमारी हॉबी है, बैडमिंटन खेलना, या खेल का नाम ले लिया, या किसी भी तरीके से बैडमिंटन का नाम आ गया, तो आपसे ये प्रश्न पूछ लिए जाते हैं और कभी कभी यूपीएससी ऐसे प्रश्नों को स्टेटमेंट देके पूछ लेता है। अगला प्रश्न, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर विश्व रेडियो दिवस का आयोजन किस तिथि को किया जाता है? तो 13 फरवरी को, 13 फरवरी को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर विश्व रेडियो दिवस प्रतिवर्ष मनाया जाता है। यह दिवस अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर रेडियो द्वारा दुनिया भर के नागरिकों को एक मंच प्रदान करने के उपलक्ष्य में आयोजित किया जाता है। और यह दिवस सर्वप्रथम स्पेन द्वारा प्रस्तावित किया गया था, 2011 की बात है, और फिर 2012 से ये मनाया जा रहा है। हाल ही में आयुष्मान भारत योजना के तहत प्रत्येक सरकारी स्कूल में स्वास्थ्य संबंधी किस नई पहल को प्रारंभ किया गया? तो ये नई पहल है health and wellness ambassador. Health and wellness ambassador, A option इसका करेक्ट है। केंद्र सरकार ने इसको जारी किया है आयुष्मान भारत जो प्रोग्राम चल रहा है उसके तहत। इस पहल का प्रमुख उद्देश्य है स्कूल जाने वाले छात्र छात्राओं के विकास और शैक्षणिक उपलब्धियों को प्रोत्साहित करना। और इस पहल का संचालन केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्रालय एवं केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा संयुक्त रूप से किया जा रहा है। एक तो इसमें मानव संसाधन विकास मंत्रालय है और दूसरा इसमें स्वास्थ्य मंत्रालय है, दोनों संयुक्त रूप से इसका संचालन कर रहे हैं। केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा अनुमोदित कीटनाशक प्रबंधन विधेयक 2020 द्वारा किस अधिनियम को प्रतिस्थापित किया गया? कहने का मतलब कीटनाशक प्रबंधन से संबंधित पहले कौन सा अधिनियम था? तो ये था 1968 का कीटनाशक अधिनियम, और इसको अब प्रतिस्थापित कर दिया गया कीटनाशक प्रबंधन विधेयक 2020 के द्वारा। ठीक है, अब इसमें क्या होगा? सुरक्षित और प्रभावी कीटनाशक उपयोग के लिए इसको लाया गया है और इसमें दो तीन चीजें इंपॉर्टेंट हैं। इसमें कीटनाशक उपयोग के कारण अगर कोई नुकसान होता है तो कृषि भूमि का मुआवजा इसमें आसानी से मिलेगा और इसमें जो कीटनाशक कंपनियां हैं उन्हीं के ऊपर भार रखा गया है। ये विधेयक बाजार में जो भी कीटनाशक उपलब्ध हैं उनके बारे में डिजिटल प्रारूप में सूचनाएं या इंफॉर्मेशन जो उनसे रिलेटेड है उसको भी उपलब्ध कराने की बात सुनिश्चित करता है।
अगला प्रश्न है, सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम मंत्रालय द्वारा प्रारंभ अपैरी ऑन व्हील्स का संबंध निम्नलिखित में से किस लघु उद्योग से है? तो इसका संबंध है मधुमक्खी पालन से। मोस्ट इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है। सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम मंत्रालय के अंतर्गत ये मधुमक्खी पालन, मछली पालन, ये सब चीजें आती हैं ना, तो मधुमक्खी पालन को बढ़ावा देने के लिए यह पहल शुरू की गई है। इसमें बॉक्सेस बनाए गए हैं और इसमें एक वाहन का निर्माण किया गया है। वाहन में दोनों तरफ से दो बड़े पहिए लगाए गए हैं जिसका नाम है अपैरी ऑन व्हील्स। और बक्से इसमें लगाने के लिए चार अलग अलग डिब्बे भी लगाए गए हैं। सौर पैनल लगाया गया है जिससे कि वहां पर जो भी पंखे चलाए जाएं या जो भी ऊर्जा की जरूरत हो उनको पूरा किया जा सके, क्योंकि इस बक्से का जो तापमान है वो 35 डिग्री सेंटीग्रेड मेंटेन रखना है। अगला प्रश्न है, केंद्र सरकार द्वारा प्रस्तावित इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर में चार्जिंग स्टेशन के मध्य न्यूनतम दूरी कितनी रखी जानी तय की गई है? तो ये तय किया गया है कि जो चार्जिंग स्टेशन होंगे उसमें न्यूनतम दूरी 25 किलोमीटर की होगी। डी ऑप्शन इसका सही है। 25 किलोमीटर की दूरी पर राज्य मार्गों के दोनों ओर जो स्टेट हाईवेज हैं इनको लगाए जाने की, चार्जिंग स्टेशन लगाए जाने की बात इसमें कही गई है। भारी भरकम इलेक्ट्रिक वाहनों के लिए 100 किलोमीटर पर इसको लगाने की बात हो रही है। अगला प्रश्न है, रक्षा मंत्रालय द्वारा जम्मू कश्मीर में प्रोजेक्ट संपर्क के तहत किस या किन पुल या पुलों का निर्माण किया गया? तो इसमें से एक भी हो सकता है, दो भी हो सकते हैं, इसीलिए किन की बात की गई है। तो इसमें सी ऑप्शन सही है, उपयुक्त ए और बी दोनों, उज्ज और बसंत दोनों पुलों का निर्माण रक्षा मंत्रालय के द्वारा जम्मू कश्मीर में प्रोजेक्ट संपर्क के तहत किया गया है। और जम्मू कश्मीर का सांबा जिला है, 617.4 मीटर लंबे बसंत पुल का यहाँ पे उद्घाटन अभी राजनाथ सिंह ने किया है, केंद्रीय रक्षा मंत्री हमारे। और इन दोनों पुलों का निर्माण बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन जो बीआरओ है, बीआरओ ने किया है। जो बॉर्डर्स पे रोड का निर्माण होता है वो यही करती है। और इसके लिए जो प्रोजेक्ट चलाया गया था वो प्रोजेक्ट संपर्क था। आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है प्रोजेक्ट संपर्क किससे रिलेटेड है, ये भी ध्यान रखिएगा। और ये पुल सीमा क्षेत्रों में सड़कों और पुलों की कनेक्टिविटी में सुधार लाएंगे और काफी क्षमताएं बढ़ेंगी इससे। भाई जब कनेक्टिविटी सुधरती है तो बहुत सारी चीजें और सुधर जाती हैं। चलिए अगला प्रश्न है, भारत में स्वदेशी रूप से विकसित सबसे हल्की और सबसे सस्ती बुलेट प्रूफ जैकेट को क्या नाम दिया गया है? तो इसको नाम दिया गया है भाभा कवच। बी ऑप्शन इसका करेक्ट है। भारत की सबसे हल्की और सबसे सस्ती बुलेट प्रूफ जैकेट है और इसका अभी अंतर्राष्ट्रीय पुलिस प्रदर्शनी 2019 में इसको दिखाया गया था, इसका प्रदर्शन किया गया था, इसका अनावरण किया गया। और इसको आयुध निर्माणी बोर्ड और मिश्र धातु लिमिटेड मिधानी है ना, तो ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड और मिधानी ने मिलकर इसका निर्माण किया है, ठीक है ना।
और रक्षा संगठन भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र से कार्बन नैनो मटेरियल प्रौद्योगिकी का हस्तांतरण हुआ था, उसके बाद में ये संभव हो सका है कि स्वदेशी जैकेट हम बना सकें। इसके बारे में आपको बताऊं कि इसके पहले जो जैकेट होती थी वो 14-15 किलो की होती थी और ये जस्ट उसके हाफ 7-8 किलो के बीच में है। वजन आपसे नहीं पूछा जाएगा और ये उससे ज़्यादा क्वालिटी है इसकी, है क्वालिटी ओरिएंटेड है उससे ज़्यादा और हल्की भी है। तो जो हमारे सैनिक हैं अगर इसका इस्तेमाल करेंगे तो उनको आसानी होगी और सुरक्षा भी उनकी बढ़ जाएगी। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य ने, यहाँ पर ये थोड़ा सा गड़बड़ है, राज्य ने जल स्तर सुधार हेतु भूजल अधिनियम 2020 को स्वीकृति प्रदान की। ये यूपी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये किया है उत्तर प्रदेश ने। इसमें बहुत सारे प्रावधान किए गए हैं, लेकिन इसके अंतर्गत सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि भूजल अधिनियम 2020 जो पारित किया गया है इसमें समरसिबल पंपों के रजिस्ट्रेशन को अनिवार्य कर दिया गया है। बाकी इसका कोई अगर रजिस्ट्रेशन नहीं करता है, चोरी से चलाता है तो उसको सजा का प्रावधान भी किया गया है, उसको अलग अलग वर्षों की सजा तय की गई है। लेकिन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यह है कि समरसिबल पंप अगर आप लगा रहे हैं तो उसको रजिस्टर्ड कराना पड़ेगा, उसकी कुछ फीस होगी, लेकिन किसानों को इससे छूट दी गई है और घरेलू उपयोग के लिए भी इसमें छूट प्रदान की गई है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय शीतकालीन खेल 2020 का आयोजन जम्मू कश्मीर के किस जिले में किया जाना तय हुआ है? तो कहां पर यह हुआ है? तो ये होगा कहां पर? बारामूला में। ए ऑप्शन इसका करेक्ट है। जम्मू कश्मीर का जो बारामूला है वहीं पर 5 दिवसीय राष्ट्रीय शीतकालीन खेल 2020 का आयोजन ये प्रस्तावित है और ये मार्च में होने वाला है। और खेलो इंडिया को जो कार्यक्रम चल रहा है उसी के अंतर्गत ये सारी चीज़ें आयोजित की जा रही हैं। इसमें snow skiing, snow boarding, snow show, cross country, ये सब चीज़ें इसमें शामिल की गई हैं। अब खेलो इंडिया जो कार्यक्रम है, अगर इस आपसे पूछा जाए कि ये क्या है, तो भारत में जो ज़मीनी स्तर पर प्रतिभाएं हैं और जिनको पहले मंच नहीं मिलता था, उनको मंच उपलब्ध करा के उनकी प्रतिभाओं को आगे ले जाने की बात इसमें की जाती है। वायुसेना का ट्यूटिंग एयरफील्ड ग्राउंड कहाँ पर स्थित है? तो ये ग्राउंड स्थित है अरुणाचल प्रदेश में। कहाँ पर स्थित है? अरुणाचल प्रदेश में ये स्थित है। और भारतीय वायुसेना ने पहली बार अरुणाचल प्रदेश में रणनीतिक ट्यूटिंग एडवांस लैंडिंग ग्राउंड, चीन की सीमा के करीब ये स्थित है, उसमें अपने सबसे बड़े परिवहन जो विमान है C-17 globe master, ये किसने बनाया था? C-17 globe master, C-17 जो ग्लोब मास्टर है इसका निर्माण किया था यूएस ने, यूएसए से भारत ने लिया था, तो उसको लैंड कराया, इस कारण से यह चर्चा में आया है। और C-17 globe master ने 18 टन वजन को भारित किया था जब यहाँ पर लैंड कराया गया, इतना बड़ा है ये। और इस विमान की लैंडिंग भारतीय वायुसेना के रणनीतिक समग्र संचालन को प्रदर्शित करती है कि कितना ज़्यादा हमारी रणनीतिक क्षमता है, है ना, क्योंकि ट्यूटिंग एयरफील्ड जो ये स्थित है ये बेहद संकीर्ण घाटी में स्थित है, उच्च पहाड़ियों से चारों तरफ पहाड़ियों से ये घिरा हुआ है, उसके बीच में इतना भारी वायुयान उतारना, C-17 globe master जैसा वायुयान, कोई छोटा मोटा काम नहीं है। चलिए अगला प्रश्न हम देखते हैं। निम्नलिखित में से किस राज्य में न्यूट्रॉन संबंधी परीक्षणों के लिए प्रयोगशाला की स्थापना को पर्यावरण मंत्रालय ने सहमति प्रदान की? तो ये न्यूट्रॉन संबंधी जो परीक्षण हो रहे हैं, ये प्रयोगशाला कहाँ पर बन रही है? ये बोधी पहाड़ी में बन रही है, और ये कहाँ है? तमिलनाडु में। ए ऑप्शन इसका करेक्ट ऑप्शन है। बोधी पहाड़ी थेनी स्थान वहां पर पड़ता है। कौन सा स्थान? थेनी। कहाँ पर? बोधी पहाड़ी में। मैं लिखे दे रहा हूं, बोधी पहाड़ियां वहां पाई जाती हैं, तो बोधी पहाड़ी में थेनी स्थान पड़ता है, वहीं पर यह भूमिगत प्रयोगशाला है। और इस 19 मीटर लंबी है, 7.5 मीटर चौड़ी है। यहाँ पर परमाणु ऊर्जा विभाग और विज्ञान तथा प्रौद्योगिकी विभाग के द्वारा संयुक्त रूप से ये चलाई जा रही है। परमाणु ऊर्जा विभाग इसकी नोडल एजेंसी है और इसका उद्देश्य क्या है? पार्टिकल न्यूट्रिनो के बारे में आपने सुना होगा, तो पार्टिकल न्यूट्रिनो का अध्ययन करना इसका उद्देश्य है, पार्टिकल न्यूट्रिनो का अध्ययन करना। ठीक है, अगला प्रश्न है, भारत में प्रतिवर्ष राष्ट्रीय उत्पादकता दिवस किस तिथि को आयोजित किया जाता है? कई बार दिवस से प्रश्न पूछे जाते हैं और लगते हैं कि ये तो इंपॉर्टेंट नहीं था, पूछ लिया गया। जब सारे दिवस हम लोग पढ़ लेंगे मोटे तौर पर तो वहां से प्रश्न हमको मिल जाएंगे। ये आयोजित किया जाता है 12 फरवरी को। बी ऑप्शन इसका करेक्ट है। राष्ट्रीय उत्पादकता दिवस 12 फरवरी को, लेकिन एक सप्ताह मनाया जाता है, राष्ट्रीय उत्पादकता सप्ताह। ये शुरू होता है 12 से और ये जाता है 18 फरवरी तक, 12 फरवरी से 18 फरवरी तक। 2020 में राष्ट्रीय उत्पादकता परिषद की अभी ये 62वीं वर्षगांठ मनाई गई। ठीक है, डायमंड जयंती के अवसर पर तौर पर इसको मनाया गया। और यहाँ पर वर्ष 2019 में आयोजित राष्ट्रीय उत्पादकता सप्ताह का जो विषय था वो इम्पोर्टेंट है। वो विषय था industry for leapfrog opportunity for India. ये इसका क्या था? थीम था। चाहे विषय आपसे कहा जाए चाहे थीम, तो आप यही आंसर करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इजराइल और भारत के बीच कलात्मक सांस्कृतिक व्यवहार को बढ़ावा देने हेतु प्रथम जेरूसलम उत्सव का आयोजन कहाँ किया गया? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और यह है मुंबई में। और मुंबई कहाँ है? महाराष्ट्र में। ठीक है, स्टेट भी पूछा जा सकता है आपसे, तो स्टेट अगर पूछा जाएगा तो आप महाराष्ट्र बता देंगे। 15 फरवरी को ये किया गया, कलात्मक और सांस्कृतिक संबंधों को बढ़ावा देने के लिए किया गया। इसका मुख्य उद्देश्य क्या था? संगीत, पाक कला, नृत्य के क्षेत्र में दोनों देशों के बीच में सहयोग को बढ़ावा देना। ठीक है, वर्तमान समय में देखा जाए तो इजराइल और भारत के जो संबंध है वो ठीक ही ठाक चल रहे हैं। तो इजराइल द्वारा जेरूसलम उत्सव का आयोजन प्राग, ब्रुसेल्स और मास्को जैसे देशों के साथ किया जाता है, भारत के साथ भी किया गया है, इंपॉर्टेंट है।
अगला प्रश्न, 13 से 26 फरवरी 2020 के मध्य किन दो देशों की सेनाओं के मध्य संयुक्त सैन्य अभ्यास युद्ध अभ्यास है अजय वारियर आयोजित किया जा रहा है? तो अजय वारियर जो आयोजित किया जाता है वो किसके बीच में होता है? भारत और यूके के बीच में। सी ऑप्शन इसका करेक्ट है, है ना। और ये भारत और ब्रिटेन के बीच में होता है। इसको अजय योद्धा के नाम से भी जाना जाता है। अजय वारियर को अजय योद्धा के नाम से भी जाना जाता है। भारत द्वारा ब्रिटेन के साथ संयुक्त नौसेना अभ्यास भी होता है, उसका नाम क्या है अगर आपसे पूछा जाए तो ये होता है कोकड़ अभ्यास। कहीं कहीं कोकड़ व्यायाम लिखा रहता है एक्सरसाइज को, ठीक है। तो अभ्यास आप ध्यान रखिएगा। और संयुक्त एयर टू एयर अभ्यास भी होता है। आज सुबह की जो क्लास थी हमारी डेली वाली करेंट अफेयर की, उसमें हमने डिस्कस किया है इंद्रधनुष, तो एयर टू एयर अभ्यास इंद्रधनुष भी होता है। तो कोकड़, इंद्रधनुष, अजय योद्धा, ये सब किसके साथ है? ब्रिटेन के साथ है, भारत और ब्रिटेन के बीच में। नेक्स्ट क्वेश्चन, नामीबिया से पुनर्वास हेतु लाए गए ट्रांसलेटेड चीते के पुनर्वास हेतु किस भारतीय अभ्यारण्य को चयनित किया गया है? तो कौन सा भारतीय अभ्यारण्य है? इंपॉर्टेंट है, नौरादेही अभ्यारण्य। नौरादेही अभ्यारण्य कहां पर है ये भी आपको जानना चाहिए। मध्य प्रदेश में है। कहां पर? मध्य प्रदेश में यह अभ्यारण्य है। केंद्र सरकार ने चीता पुनर्वास हेतु विशेषज्ञों का एक पैनल गठित किया और ये अभ्यारण्य चुना है, जहां पर नौरादेही अभ्यारण्य जो एमपी में है, जहां पर ये रखे जाएंगे ये जो चीते होंगे। यहां पर ध्यान रखिएगा कि जब भारत आजाद हुआ था तो उस समय भारत में चित्तीदार जो चीते हैं ये पाए जाते थे, और उस समय अंतिम चीता जो था 1947 में उसकी डेथ हो गई थी। 1952 में देश में पशु को फिर बिल्कुल विलुप्त घोषित कर दिया गया। अब फिर से कोशिश की जा रही है। ये सब कोशिशें क्यों होती हैं? ये बहुत जरूरी है हमारी जैव विविधता को बनाए रखने के लिए, हमारे एनवायरनमेंट को बनाए रखने के लिए। ऐसा नहीं है कि केवल सारे कार्यक्रम मनुष्यों के लिए ही चलाए जाएं, ठीक है। हाल ही में दक्षिण अमेरिका की सबसे ऊंची चोटी माउंट अकानागुआ पर चढ़ने वाली सबसे कम उम्र की पर्वतारोही कौन बनी? तो सबसे पहला फैक्ट तो यहीं पे तैयार हो गया कि दक्षिण अमेरिका की सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है। दूसरा, यहाँ पर यह कौन बनी है? तो यह है कामा कार्तिकेयन। बहुत छोटी है अभी, बहुत छोटी है, 13 साल की ये है, और 13 साल की उम्र में इतना बड़ा कारनामा इन्होंने कर दिखाया है, ठीक है। और इसके पहले हम देखें 13 साल की उम्र में मालावत पूर्णा ने देश की सर्वोच्च शिखर जो हमारे यहाँ ये माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई किया था, तो ये भी एक नया कीर्तिमान था, ठीक है। तो ये भी आपको ध्यान में रखना चाहिए। आगे हम बात करते हैं वह राज्य सरकार जिसके द्वारा कावेरी डेल्टा को विशेष संरक्षित कृषि क्षेत्र के रूप में घोषित किया गया, ये सरकार कौन सी है? तो ये तमिलनाडु सरकार ने घोषित किया है। बी ऑप्शन इसका करेक्ट है। तमिलनाडु सरकार के द्वारा कावेरी डेल्टा को संरक्षित विशेष कृषि क्षेत्र के रूप में घोषित किया गया है। कावेरी बेसिन में तेल और गैस की खोज परियोजना जो चली तो वहां पर बहुत सारा विरोध किया गया वहां के स्थानीय लोगों के द्वारा। तो विरोध क्या था कि अगर यहाँ पर ये सारी चीजें चलने लगेंगी तो खेती के लिए जमीन नहीं बचेगी। तो इसी कारण से तमिलनाडु सरकार ने इसको कृषि संरक्षित क्षेत्र घोषित कर दिया है। अब जो भी वहां पर परियोजनाएं चल रही थी उनकी अनुमति अब राज्य सरकार से लेनी पड़ेगी। अगर राज्य सरकार को लगेगा तो वो अप्रूव करेगी और जब अप्रूवल मिल जाएगा तभी वहां पर कोई परियोजनाएं चलाई जा सकेंगी। अगला प्रश्न, राष्ट्रीय स्नूकर चैंपियनशिप 2020 का विजेता कौन है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये नाम चेंज हो रहा है, पंकज आडवाणी नहीं है, आदित्य मेहरा है। सी ऑप्शन इसका करेक्ट है और महाराष्ट्र के हैं आदित्य मेहरा। कहाँ के हैं? महाराष्ट्र के। और इन्होंने कारनामा कर ये दिखाया है कि इन्होंने पंकज आडवाणी को हरा दिया। ठीक है, पंकज आडवाणी को इन्होंने हरा दिया। महिला श्रेणी में देखा जाए तो मध्य प्रदेश की विद्या पिल्ले हैं। कौन है? विद्या पिल्ले, ये एमपी की हैं, इन्होंने ये खिताब जीता है। लेकिन पुरुष वर्ग में इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि पंकज आडवाणी विश्व चैंपियन रह चुके हैं और इनको हरा दिया है। अगला प्रश्न, मुंबई नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी द्वारा चिल्का झील पर स्थापित पहले क्षेत्रीय केंद्र का नाम क्या है? इसका नाम है अविफाउना वेधशाला। अविफाउना वेध ऑब्जर्वेटरी या अविफाउना वेधशाला इसका नाम है। और ये एवियन शोध संस्थान जो है भारत के, उनमें से एक है बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री रिसोर्सेज, इसको शॉर्ट में कहते हैं BNHS। ठीक है, चिल्का झील की अगर हम बात करें तो एशिया के सबसे बड़े खारे पानी के लगूनों में से है, उड़ीसा में यह है। और वहां पे wetland research and training centre परिसर है, वहीं पर अपना पहला क्षेत्रीय कार्यालय केंद्र खोला है BNHS ने, यानी कि बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री रिसोर्सेज ने। उसका नाम है अविफाउना वेधशाला। और इस प्रयोगशाला की स्थापना का मुख्य उद्देश्य क्या है? यहाँ पर एक पक्षी पाया जाता है, नलबाड़ पक्षी। कौन सा पक्षी है? नलबाड़। नलबाड़ पक्षी अभ्यारण्य की नलबाड़ पक्षी अभ्यारण्य पाया जाता है, उसकी निगरानी के लिए और एवियन रोग जो होते हैं, यानी कि जो पक्षियों से संबंधित रोग होते हैं, उन पर अनुसंधान करने के लिए यहाँ पर प्रयास किए जाएंगे। अगला प्रश्न है, भारत में प्रतिवर्ष राष्ट्रीय डिवॉर्मिंग दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो डिवॉर्मिंग दिवस जो है ये मनाया जाता है 10 और 11, 10 फरवरी को और 11 अगस्त को, दोनों के दोनों, यानी कि सी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। ए और बी दोनों, यहाँ पर क्या होना चाहिए? ए और सी नहीं, ए और बी दोनों। ठीक है, क्योंकि ए और बी दोनों विकल्प सही है, सी पे तो ये दिया ही हुआ है। राष्ट्रीय डिवार्मिंग दिवस 1 से 19 वर्ष की आयु के सभी बच्चों में आंतों के कीड़े के संक्रमण के इलाज के लिए मनाया जाता है। 10 फरवरी और ये 11 अगस्त, दो डेट इसके लिए इंपॉर्टेंट हैं। और यहाँ पर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये दिवस सर्वप्रथम वर्ष 2015 में आयोजित किया गया था और उसके बाद में फिर ये आयोजित किया जाता रहा है, ठीक है ना, फिर ये आयोजित किया जाता रहा है तब से। अब ये जैसे बच्चों में एक बहुत बड़ी समस्या होती है, बच्चे कुछ भी खाते हैं तो हाथ नहीं धुलते हैं या मिट्टी खाते हैं बहुत सारे बच्चे, तो उनके अंदर पेट में कीड़े हो जाते हैं, तो उनको भूख नहीं लगती, कमजोर हो जाते हैं और बहुत सारी समस्याएं होती हैं। तो यही सब चीजें इसमें प्रयास किया जाता है कि इनसे वो बचें। हाल ही में भारतीय सेना में किस आर्टिलरी गन को कमीशन किया गया? तो ये गन है Sarang artillery gun. D option इसका करेक्ट है, सारंग आर्टिलरी गन। और भारतीय सेना का जो ये यहाँ पर मैं आपको बताना ये चाहता हूं कि कानपुर आर्डिनेंस जो फैक्ट्री है उसने इसको बनाया है। भारतीय सेना में तो ये शामिल किया गया, लेकिन कानपुर ऑर्डिनेंस जो फैक्ट्री है उसने इसको बनाया है। और हमारे यहाँ जो ये ऑर्डिनेंस फैक्ट्री है ये बहुत पहले स्थापित की गई थी। 1775 में क्या हुआ था, फोर्ट विलियम जो कोलकाता में है वहां पर एक आयुध निर्माणी बोर्ड का गठन किया गया था। उसी के तहत कई ऑर्डिनेंस फैक्ट्री स्थापित की गई थी। उनमें से स्थापित होने वाली एक कानपुर की भी फैक्ट्री थी कि उस अधिनियम के तहत स्थापित, उस बोर्ड के तहत स्थापित की गई थी। तो ये जो आर्टिलरी गन बनाई गई है सारंग, ये इसकी मारक क्षमता हमको जानना चाहिए, ये 39 किलोमीटर तक मार कर सकती है। देश में मौद्रिक भुगतान के डिजिटलीकरण हेतु डिजिटल भुगतान सूचकांक बनाने या जारी करने की घोषणा की गई, किसने की? तो ये घोषणा की है भारतीय रिजर्व बैंक ने, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है ना। सी ऑप्शन इसका करेक्ट है। मौद्रिक भुगतान के डिजिटलीकरण को प्रोत्साहित करने के लिए जुलाई 2020 में डिजिटल भुगतान सूचकांक जारी किए जाएंगे और इस सूचकांक को ग्रामीण, शहरी और अर्ध शहरी क्षेत्र के आधार पर वर्गीकृत किया जाएगा। ये सूचकांक डिजिटल भुगतान हेतु जो नीतिगत हस्तक्षेप हैं उनके प्रभाव का अध्ययन भी करेगा। तो ये कौन कर रहा है? आरबीआई के द्वारा इसको किया गया है। महिला सुरक्षा सुनिश्चित करने हेतु दिशा पुलिस स्टेशन स्थापित करने वाला देश का प्रथम राज्य कौन सा है? तो देश का ये जो प्रथम राज्य है वह है आंध्र प्रदेश। सी ऑप्शन इसका करेक्ट है, जिसने दिशा पुलिस स्टेशन स्थापित किए हैं। आंध्र प्रदेश में जो घटना घटी थी आप जानते हैं, 26 वर्षीय पशु चिकित्सक जिनका तेलंगाना में बर्बरता पूर्वक बलात्कार किया गया था और उसके बाद में हत्या कर दी गई थी, तो उसके बाद ये कदम उठाया गया है। बाद में खैर उन दोषियों के साथ भी कुछ वैसा ही किया गया जो कई बार लगा कि न्याय के विरुद्ध जाकर किया गया है, लेकिन वैसे देखा जाए तो ये वास्तव में कुछ बहुत गलत नहीं किया गया। तो इस तरीके से ये स्थापित किया गया है, कहाँ पर? आंध्र प्रदेश में।
बेसल कन्वेंशन का संबंध है, निम्नलिखित में से चार विकल्प हैं, आपको बताना है किससे है। तो ये संबंधित है प्लास्टिक अपशिष्ट से। प्लास्टिक अपशिष्ट से ये कैसे संबंधित है? वर्ष 1989 की बात है, बेसल पड़ता है स्विट्जरलैंड में। वहां पर एक सम्मेलन हुआ खतरनाक कचरे के ट्रांस बाउंड्री के नियंत्रण और उसके निपटान पर। जो विकसित देश हैं वो करते क्या थे, जितना भी अपने यहाँ का कचरा होता था वो विकासशील देशों के समुद्री किनारों पर, तटों पर ले जाके डंप कर देते थे। विषाक्त कचरे भी उसमें होते थे। विदेशों से जो विकासशील देशों में कचरे लाए जाते थे उनसे बहुत सारा नुकसान होता था। इस संरक्षण पर 12 दिनों तक बातचीत चली। लगभग 180 देशों की सरकारों ने संयुक्त रूप से इस पर विचार विमर्श किया, फिर समझौता हुआ। वही समझौता था बेसल कन्वेंशन, जो प्लास्टिक अपशिष्ट से संबंधित था। समझ में आ गया? अगला प्रश्न, Centre for Cellular and Molecular Biology ने हाल ही में एशियाई शेर के पूरे जीनोम का अनुकरण किया। यह केंद्र कहाँ स्थित है? इंपॉर्टेंट है, और यह केंद्र है हैदराबाद में। भारत की ही बात मैं कर रहा हूं, अपने यहाँ बहुत अच्छे अच्छे संस्थान हैं। कोशिकीय और आणविक जीव विज्ञान केंद्र है CCMB, कहाँ पर है? हैदराबाद में। ठीक है, भारतीय प्रौद्योगिकी अनुसंधान संस्थान है ये। वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद के तत्वाधान में यह संचालित होता है। और ये जो CCMB है, यहाँ के वैज्ञानिकों ने अभी एशियाई शेर के जीनोम का अनुकरण किया है, जो कि प्रश्न है। एशियाई शेरों को अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ के द्वारा, IUCN के द्वारा रेड लिस्ट में, रेड सूची में रखा गया है। लुप्त प्राय प्रजातियों की श्रेणी में इसको रखा गया है। अगला प्रश्न, संगई पर्यटन महोत्सव का आयोजन कहाँ किया जाता है? अक्सर ये प्रश्न पूछा जाता है और ये आयोजन किया जाता है मणिपुर में। ए ऑप्शन इसका करेक्ट है। संगई महोत्सव मणिपुर में आयोजित जो किया जाता है, ये हर वर्ष आयोजित किया जाता है। गंभीर रूप से लुप्त प्राय है वहां का ब्रो एंटीलेट। कौन है? Bro antelope. Bro antelope ये हिरण की प्रजाति है, उसको संरक्षण करने के लिए यहाँ पर प्रोसेस की जाती है। यह महोत्सव वर्ष 2010 में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर और समृद्ध परंपरा को प्रदर्शित करने के लिए आयोजित किया गया। संगई मणिपुर का राज्य पशु भी है, स्टेट एनिमल है, कहाँ का? मणिपुर का। कौन? संगई, जिसके बारे में यह प्रश्न पूछा जा रहा है। संगई ये जो है ये वहां का राज्य पशु भी है। केबुल लैमजाओ जो नेशनल पार्क है कहां पर है? मणिपुर में, वहीं पर यह पाया जाता है मुख्य तौर पर। वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद द्वारा जीनोम अनुक्रमण अध्ययन के लिए जो परियोजना चलाई गई उसका नाम क्या था? इसका नाम था इंडिजेन जीनोम। सी ऑप्शन इसका करेक्ट है।
The Council of Scientific Industrial Research, इसका किसका फुल फॉर्म है? CSIR। उसके वैज्ञानिकों ने इंडिजन जीनोम परियोजना के तहत 1000 से अधिक लोगों के जीनोम अनुक्रमण का अध्ययन किया और इस परियोजना के माध्यम से जीनोम डेटा के उपचार व रोकथाम के लिए सटीक दवाएं विकसित करने की बात मतलब विकसित करने का प्रयास किया गया और कैंसर और अन्य दुर्लभ अनुवांशिक जो रोग हैं उनका निदान इसके कारण से संभव हो पाएगा। बहुत सारे अभी भी लाइलाज प्रकार की बीमारियां हमारे यहाँ हैं, उनमें से कैंसर भी है। तो जब ये जीनोम अनुक्रमण परियोजना जो चलाई जा रही है इंडिजन जीनोम, तो ये पूर्णतया जब सफल हो जाएगी तो उनका इलाज आसान हो जाएगा। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने वर्धमान बंदरगाह को अनुमोदन प्रदान किया। यह किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? यह स्थापित किया जाएगा महाराष्ट्र में। डी ऑप्शन इसका करेक्ट है। जो वहां का जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह है उसके प्रेशर को, उसके दबाव को कम करने के लिए इसको बनाया जा रहा है। और ये जो वर्धमान बंदरगाह है इसके विकास के साथ भारत दुनिया के शीर्ष 10 कंटेनर बंदरगाहों की श्रेणी में आ जाएगा। लैंड लॉर्ड मॉडल का इसमें उपयोग किया जा रहा है। ये क्या है, डिटेल क्लास आप देखिएगा फरवरी में, अगर आप रोज देखते रहें तो ये सारी चीजें आपको समझ में आ जाए। हाल ही में पीपीपी मोड पे संचालित भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान, जिन्हें केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा राष्ट्रीय महत्व के संस्थानों का दर्जा प्रदान किया गया है, निम्नलिखित में से कौन सा संस्थान उसमें शामिल नहीं है? 4 संस्थानों को दिया गया है, 4 में से 3 इसमें दिए गए हैं। इसमें आईआईटी कानपुर नहीं है, सी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। आईआईटी भोपाल, सूरत, भागलपुर इसमें है और एक है भोपाल है, सूरत है, भागलपुर और एक है अगरतला आईआईटी, जिनको ये दर्जा दिया गया उनमें 4 ये, चौथा ये है अगरतला। कानपुर का आईआईटी इसमें शामिल नहीं है। महिला राष्ट्रीय भारोत्तोलन चैंपियनशिप 2020 में निम्नलिखित में से किस खिलाड़ी ने स्वर्ण पदक जीता? तो ये स्वर्ण पदक जीता है राखी हलधर ने। सी ऑप्शन इसका करेक्ट है। राखी हलधर का नाम याद रखिएगा, बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि स्वर्ण पदक जब कोई जीतता है तो वहां से प्रश्न पूछा ही जाता है। पश्चिम बंगाल से भारतीय रेलवे की तरफ से खेलने वाली राखी हलदर ने सीनियर वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप जीती है और ये स्वर्ण पदक उसमें जीती है। 35वीं राष्ट्रीय भारोत्तोलन चैंपियनशिप ये हो रही थी और इनका जो कभी पूछा जाए किस वर्ग में जीती है तो ये 64 केजी वर्ग में जीती है। 64 किलोग्राम वर्ग में इन्होंने स्वर्ण पदक जीता है। कॉमनवेल्थ में भी 2018 का जो हुआ था कॉमनवेल्थ चैंपियनशिप, उसमें भी बहुत अच्छा प्रदर्शन इनका रहा था। डोनाल्ड ट्रंप सहित कितने अमेरिकी राष्ट्रपतियों पर प्रतिनिधि सभा द्वारा महाभियोग लगाया गया, लेकिन सीनेटर ट्रायल में बरी कर दिया गया? तो ऐसे 3 लोग हो चुके हैं इनके सहित। इसके पहले कौन हो चुके हैं? इसके पहले जो हुए हैं उनमें बिल क्लिंटन का नाम आपको ध्यान रखना है। बिल क्लिंटन ये 1999 में इनके ऊपर लगाया गया था और उसके पहले की घटना 1868 की है और उस समय एंड्रयू जॉनसन हुआ करते थे। एंड्रयू जॉनसन के ऊपर भी ये कार्रवाई की गई थी। यानी कि सीनेट इन्होंने इन लोगों पे क्या हुआ, प्रतिनिधि सभा द्वारा आरोपित किया गया, लेकिन सीनेटर ट्रायल में इनको बरी कर दिया गया। तो ट्रंप महोदय ने इतिहास रच दिया। अभी ट्रंप महोदय भारत आए थे, प्रश्न पूछा जा सकता है। सरकारी सेवाओं तक पहुंच को डिजिटल माध्यम से सुलभ बनाने हेतु जन सेवा योजना किस राज्य सरकार द्वारा प्रारंभ की गई? तो ये जो प्रारंभ की गई है ये कर्नाटक सरकार के द्वारा प्रारंभ की गई है। जन सेवा जो योजना है, मोबाइल सेवा इसमें प्रारंभ की गई है। इसका एक नंबर दिया गया है, वो नंबर आपको नहीं जानना है। इसमें जो भी बेसिक नीड्स हैं, health card, ration card, marriage certification और जो आइडेंटिटी जो कार्ड होते हैं, है ना, पहचान पत्र जो होते हैं, उन सबको जनसेवा के माध्यम से प्रोवाइड कराया जाएगा। हाल ही में भारतीय रेलवे की किस इकाई द्वारा इलेक्ट्रिक इंजनों की ब्रांडिंग शुरू की गई है? तो ये पश्चिम रेलवे ने शुरू की है। सी ऑप्शन इसका करेक्ट है। पश्चिम रेलवे ने इसको शुरू किया है और इससे राजस्व अर्जित होगा। पश्चिम रेलवे की जो इंजन है उसमें उत्पादों का विज्ञापन इस पे किया जाएगा, जिससे उसको आय होगी। निम्नलिखित में से उद्यानोत्सव का आयोजन प्रतिवर्ष भारत में कहाँ किया जाता है? तो राष्ट्रपति भवन नई दिल्ली में उद्यानोत्सव आयोजित किया जाता है। सी ऑप्शन इसका करेक्ट है। और ये 5 फरवरी से 8 मार्च 2020 के बीच में चला, ऐसे हर बार ये होता है। और मुगल गार्डन जो ये जहां आयोजन होता है इसको मुगल गार्डन के नाम से जाना जाता है। और मुगल गार्डन जो है ये किस शैली में निर्मित है ये भी इंपॉर्टेंट है। तो ये इतिहास का प्रश्न हो सकता है, फारसी शैली में ये निर्मित है, ठीक है। और चारबाग संरचना से ये प्रभावित है। चारबाग संरचना का उपयोग ताजमहल में भी किया गया है, ठीक है ना, ताजमहल में भी चारबाग संरचना का उपयोग किया गया है। केंद्रीय विदेश मंत्रालय द्वारा पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन 2020 का आयोजन निम्नलिखित में से कहाँ किया गया? तो यह आयोजन किया गया चेन्नई में। चेन्नई कहाँ है? तमिलनाडु में। तो ये केंद्रीय विदेश मंत्रालय द्वारा किया गया पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन था। पांचवी बार भारत में आयोजित किया जा रहा है। प्रथम सम्मेलन 2015 में नई दिल्ली में आयोजित हुआ था। पूर्वी एशिया, दक्षिण एशिया, दक्षिण पूर्वी एशिया, इन सबके 16 देशों के द्वारा प्रतिवर्ष आयोजित किया जाता है। और सर्वप्रथम देखा जाए वैसे कहाँ हुआ था? तो ये 2005 में कुआलालंपुर में हुआ था, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा, पांचवी बार भारत में आयोजित हुआ है।
चलिए अगला प्रश्न क्या है? रक्षा क्षेत्र को बढ़ावा प्रदान करने के लिए डेफ एक्सपो 2020 का आयोजन कहाँ किया गया? और ये यूपी कमीशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि इसका आयोजन यूपी की राजधानी लखनऊ में किया गया। 5 फरवरी से ये आयोजित हुआ था और 9 फरवरी तक चला था। 5, 6, 7, 8, 9, 9 को दोपहर तक आप इसको देख सकते थे। 2 बजे के बाद ये बंद कर दिया गया था। मैं इसको देखने गया था लेकिन मैं लेट से पहुंचा तो मैं बाहर से ही चला आया था। प्रदर्शनी का उद्देश्य था startup India, skill India, make in India जैसी जो पहल है उनको बढ़ावा देना। और डेफ एक्सपो रक्षा मंत्रालय के द्वारा आयोजित किया जाता है और हर साल नहीं किया जाता है, प्रत्येक 2 साल पर इसका आयोजन किया जाता है। ठीक है ना। प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना का संचालन किस मंत्रालय के द्वारा किया जाता है? तो इसका संचालन किया जाता है महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के द्वारा। स्वास्थ्य मंत्रालय मत टिक कीजिएगा, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के द्वारा किया जाता है। गर्भवती और स्तनपान कराने वाली जो महिलाएं हैं उनके लिए ये केंद्र प्रायोजित योजना है और राज्य सरकारों के माध्यम से, भाई संचालन तो उन्हीं के माध्यम से होगा, तो समस्त राज्य सरकारों के मध्य प्रतिस्पर्धात्मक संघवाद को बढ़ावा देने के लिए इसमें पुरस्कार का भी प्रावधान किया गया है। प्रधानमंत्री मातृ वंदना पुरस्कार वितरण किया जाता है कि कौन सा राज्य अच्छा प्रदर्शन इसमें कर रहा है या जो करेगा उसको ये मिलेगा। मध्य प्रदेश सरकार वर्ष 2019 के लिए अगर देखा जाए तो 1 करोड़ से अधिक आबादी वाले राज्यों में प्रथम स्थान इसने प्राप्त किया था। फर्स्ट पोजीशन किसने? एमपी गवर्नमेंट ने। ऑस्ट्रेलियाई ओपन टेनिस चैंपियनशिप 2020 का पुरस्कार किसने जीता? पुरुष एकल विजेता कौन रहा? तो पुरुष एकल विजेता ऑस्ट्रेलियाई ओपन टेनिस चैंपियनशिप में रहे हैं नोवाक जोकोविच। बी ऑप्शन इसका सही है। नोवाक जोकोविच के बारे में अगर हम देखें तो उसके पहले हम देख लेते हैं कि ये जो ऑस्ट्रेलियाई ओपन है चैंपियनशिप है ये क्या है। तो जो 4 ग्रैंड स्लैम टेनिस टूर्नामेंट होते हैं उनमें से एक ये है और ये नोवाक जोकोविच जीते हैं। और नोवाक जोकोविच के बारे में अगर हम बात करें तो ये सर्बिया के खिलाड़ी हैं, ये एक सर्बियाई खिलाड़ी हैं, ये आप ध्यान रखिएगा। ये खिताब जो जीता है इन्होंने ये 8वीं बार जीता है, ये भी ध्यान रखिएगा, 7 बार पहले जीत चुके थे। ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट अंतर्राष्ट्रीय टेनिस महासंघ के द्वारा कब शुरू किया गया था आपसे पूछा जाए तो 1913 में ये स्थापित किया गया था अंतर्राष्ट्रीय टेनिस महासंघ, उसी के द्वारा फिर ये शुरू किए गए थे ये जो भी चैंपियनशिप ये होते हैं।
अगला प्रश्न देखिए, बहुत बढ़िया प्रश्न है। ग्राम न्यायालय सिविल और आपराधिक दोनों प्रकार के मामले देखता है, पहला स्टेटमेंट है। और इसमें अगला और दिया हुआ है कि यह आपराधिक मामलों में उन्हीं को देखता है जिनमें अधिकतम 2 वर्ष की सजा होती है। दूसरा स्टेटमेंट है कि ग्राम न्यायालय में प्रथम श्रेणी के मजिस्ट्रेट स्तर का न्यायाधीश होता है जिसे न्यायाधिकारी कहा जाता है। क्या ये दोनों के दोनों स्टेटमेंट सही है? ये दोनों के दोनों स्टेटमेंट सही है। सी ऑप्शन इसका करेक्ट है। अभी हुआ क्या है, हमारे सर्वोच्च न्यायालय ने, माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने फरवरी 2020 में समस्त राज्यों को निर्देश दिया कि 4 सप्ताह के भीतर ग्रामीण क्षेत्र में न्याय व्यवस्था को चुस्त दुरुस्त करने के लिए, सुगम करने के लिए ग्राम न्यायालय स्थापित करिए आप लोग। सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा जो ये आदेश जारी किया गया, ये ग्राम न्यायालय अधिनियम 2008 में पारित किया गया था, उसी के तहत जारी किया गया। इस अधिनियम के तहत वर्तमान समय में हरियाणा में 3 और उत्तर प्रदेश में कुल 113 ग्राम न्यायालय अधिसूचित हैं। जो ये ग्राम न्यायालय है इनके बारे में दोनों स्टेटमेंट सही हैं। ये दोनों प्रकार के मामले देखते हैं, सिविल और आपराधिक। यहाँ यूपीएससी में जब प्रश्न पूछा जाएगा तो ये केवल लगा के कुछ गड़बड़ करेगा यहीं पे, ठीक है। और अधिकतम 2 वर्ष की सजा वाले जो मामले हैं उन्हीं को ये देखता है। प्रथम श्रेणी का जो मजिस्ट्रेट स्तर का न्यायाधीश होता है उसे न्यायाधिकारी कहा जाता है, ये बात बिल्कुल सही है। और इसकी नियुक्ति संबंधित राज्य के उच्च न्यायालय के परामर्श से राज्य सरकार जो होती है, स्टेट गवर्नमेंट जो होती है, उसके द्वारा किया जाता है। हाल ही में लगभग 80 ट्रिलियन क्यूबिक फीट के उथले प्राकृतिक गैस भंडार की खोज किस देश में की गई है? तो यह है संयुक्त अरब अमीरात। डी ऑप्शन इसका सही है, संयुक्त अरब अमीरात में खोजा गया है। और अभी 2019 नवंबर में 7 बिलियन बैरल तेल की भी खोज यहाँ पर की गई थी। तो दोनों चीजों की खोज अभी हाल में यहाँ पे हुई है। कच्चे तेल के भंडार देखे तो 105 बिलियन बैरल तक इसने बढ़ा लिया है, इतना ज्यादा इसका हो गया है। ये दुनिया का छठा सबसे बड़ा प्राकृतिक गैस भंडार वाला भी ये देश बन गया है। ठीक है। विश्व कैंसर दिवस प्रतिवर्ष किस तिथि को आयोजित किया जाता है? तो ये आयोजित होता है 4 फरवरी को। कब होता है? 4 फरवरी को। अगर आपसे कहा जाए 2 फरवरी को, तो ये क्या मनाया जाता है? आर्द्र दिवस जो मनाया जाता है ना, वो 2 फरवरी को मनाया जाता है। कैंसर रोग के बारे में जानकारी बढ़ाने के लिए, उनकी रोकथाम के बारे में लोगों को प्रोत्साहित करने के लिए ये सारी जो आयोजन होते हैं, ये सब कोई भी दिवस मनाया जाता है तो उसका उद्देश्य यही होता है। विश्व कैंसर दिवस अंतर्राष्ट्रीय कैंसर नियंत्रण संघ के द्वारा मनाया जाता है और 2008 में स्थापित किया गया था, तभी से ये मनाया जा रहा है। प्रतिवर्ष 4 फरवरी को ये मनाया जाता है, ये भी आप ध्यान रखिएगा। बस इसके बारे में और तो आप जानते हैं कि इसमें जो कैंसर की अगर हम बात करें तो अभी भी इसका सटीक इलाज संभव नहीं है। प्रथम स्टेज तक तो ठीक रहता है, लेकिन जैसे दूसरा स्टेज ये क्रॉस करता है तो दिक्कत हो जाती है। राखीगढ़ी नामक हड़प्पा स्थल पर एक राष्ट्रीय संग्रहालय स्थापित किए जाने का निर्णय लिया गया है। यह स्थल किस राज्य में है? तो राखीगढ़ी कहाँ पर है? राखीगढ़ी है हरियाणा में। सी ऑप्शन इसका करेक्ट है। अभी हरियाणा सरकार हरियाणा राज्य में राखीगढ़ी नामक हड़प्पा स्थल में एक राष्ट्रीय संग्रहालय स्थापित किया जाएगा, ये ऐलान किया गया। जो बजट 2020-21 है उसके अंतर्गत ये ऐलान किया गया है। इस स्थल की खोज अगर आपसे पूछा जाए तो 1969 में की थी सूरज भान ने। किसने की थी? सूरज भान ने इसकी खोज की थी। हरियाणा का अगर आपसे लोकेशन पूछा जाए कि कहां पर, तो हिसार, हरियाणा के हिसार जिले में है। हरियाणा का हिसार जिला पड़ता है, वहां पर यह है। भारतीय नौसेना द्वारा सुंदरवन क्षेत्र में तटीय सुरक्षा हेतु किस तटीय सुरक्षा अभ्यास का आयोजन किया गया? तो इसका नाम है माल्टा। ये जो अभ्यास किया गया है इसका नाम है माल्टा, भारतीय नौसेना के द्वारा किया गया है। माल्टा इसका नाम रखा गया है। इस अभ्यास के अंतर्गत भारत और बांग्लादेश के बीच में अंतर्राष्ट्रीय व्यापार प्रोटोकॉल मार्ग पर संचालित जो किया जा रहा है उसी के तहत ये अभ्यास हुए कि उनका गलत तरीके से तो उपयोग नहीं हो रहा है मार्गों का, और जो गलत तस्करी वगैरह तो नहीं हो रही है, ठीक है। और सुंदरवन ब्रह्मपुत्र, गंगा और मेघना नदियों के संगम पर एक मैंग्रोव डेल्टा जंगल है, एक फॉरेस्ट है, ये ध्यान रखिएगा। प्रश्न कई बार पूछा गया है। हाल ही में किस देश में टिड्डी हमलों को राष्ट्रीय आपातकाल घोषित किया गया? तो पाकिस्तान। पाकिस्तान आतंकवाद से तो परेशान है ही है, टिड्डी भी वहां पर हमला करके इसको परेशान कर रही है, है ना। एक प्रश्न हमारे यहाँ पूछा जाता है यूपी कमीशन में कि टिड्डियां भारत में कहाँ से प्रवेश करती हैं, तो ये पाकिस्तान से ही प्रवेश करती हैं। वहां पर बड़ा तहस नहस इन्होंने कर दिया। ये एक फसलों को नष्ट करने वाले कीड़े होते हैं टिड्डी, और इतना ज्यादा बर्बादी कर दी कि गड़बड़ हो गया सब। इरफान खान, इमरान खान को वहां पर क्या करना पड़ा, आपात घोषित करना पड़ा। और टिड्डी जो होती हैं कम तापमान के कारण ईरान चली जाती है, तो कुछ समय तो यहाँ पर रही, फिर चली गई ईरान। अब ईरान में अपना वो काम धाम कर रही होंगी। गुजरात और राजस्थान जो है हमारे यहाँ के स्टेट, वो इससे प्रभावित हो जाते हैं। चलिए, श्रमिक समस्या निवारण हेतु श्रम एवं रोजगार मंत्रालय द्वारा एक पोर्टल विकसित किया गया। इस पोर्टल का नाम क्या है? इस पोर्टल का नाम है संतुष्ट। डी ऑप्शन इसका करेक्ट है, संतुष्ट पोर्टल है ये। और ये जो पोर्टल है श्रमिकों की नियोक्ताओं की रोजगार राज्य बीमा निगम जो ESIC है ना, उसके शिकायत संबंधी जो भी बातें होंगी उसका निवारण करेगा। ESIC श्रम और रोजगार मंत्रालय द्वारा प्रशासित एक वैधानिक निकाय है, तो यह पोर्टल बनाया गया है कि उसमें जो समस्याएं होंगी उनका ये निराकरण करेगा। निम्नलिखित सूची में से चीन के साथ खुली व्यापार सीमा कौन कौन सी है? तो नाथुला है, सिपकिला है, लिपुलेख है। उपरोक्त सभी हैं। नाथुला सिक्किम में है, सिपकिला हिमाचल प्रदेश, लिपुलेख उत्तराखंड। अभी 6 जुलाई 2006, अभी नहीं, 6 2006 को 44 वर्षों के बाद में भारत और चीन के मध्य पुनः सीमा पार व्यापार शुरू किया गया था। तो उसमें क्या हुआ था, ये जो तीनों हैं, चाहे ये नाथुला की बात करें, चाहे सिपकिला की और चाहे लिपुलेख की, इन्हीं सीमाओं के जरिए वो व्यापार किया जाता है भारत और चीन के बीच में। ठीक है, और ये 4 दिन तक सीमा व्यापार का सीमा व्यापार यहाँ पर मतलब ये एक किया जाता है कि 6 महीने की अवधि 1 मई से 30 नवंबर के लिए सप्ताह में 4 दिन तक सीमा व्यापार का आयोजन प्रस्तावित है कि 4 दिनों के बीच में ये किया जा सकता है। ठीक है, बाकी ये गतिविधियां चलती रहती हैं। भारतीय रेलवे द्वारा पहली फ्रूट ट्रेन सेवा प्रारंभ की गई, इसका उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य है फलों के निर्यात को बढ़ावा देना। इसका नाम ही फ्रूट ट्रेन है, तो फलों के निर्यात को बढ़ावा देने के उद्देश्य से इसको शुरू किया गया है। भारतीय वायुसेना का प्रथम विमान जिसे जैव जेट ईंधन के 10% मिश्रण से सफलतापूर्वक उड़ाया गया, तो इसका नाम क्या है? AN-32, D option इसका करेक्ट है। भारतीय वायुसेना का जो AN-32 विमान है वो जैवजेट ईंधन का 10% मिश्रण करके उड़ाया गया है। लेह लद्दाख में इसने उड़ान भरी। प्रथम अवसर था जब जैवजेट ईंधन में 10% मिश्रण किया गया था। ठीक है, और जैवजेट ईंधन को 2013 में CSIR IIP के द्वारा उत्पादित किया गया था। जैवजेट ईंधन ट्री बॉर्न ऑयल से निर्मित होते हैं, यानी कि पेड़ों से, जो जैसे जैट्रोफा वगैरह है ना, तो उससे इसको निर्मित किया जाता है, तो वही मिलाकर इसको उड़ाया गया है। केंद्रीय वित्तीय बजट 2020-21 में कारपोरेट ब्रांड में विदेशी संविभाग निवेश का प्रतिशत कितना तय किया गया है? तो ये प्रतिशत तय किया गया है 15%। सी ऑप्शन इसका करेक्ट है। और 9% पहले इसकी सीमा हुआ करती थी, 9% से बढ़ाकर इसको 15% कर दिया गया है। गहिरमाथा समुद्री अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो गहिरमाथा समुद्री अभ्यारण्य स्थित है उड़ीसा में। नेक्स्ट क्वेश्चन, गहिरमाथा के बारे में मैं आपको थोड़ा सा बता दूं कि एक समुद्री वन्यजीव अभ्यारण्य है ये, और इसमें देखा जाए कि जो ये अभ्यारण्य है तो इसके उत्तर में धामरा नदी बहती है, धामरा नदी, उसके उत्तर में धामरा नदी बहती है और दक्षिण में महानदी है। तो ये दो नदियों से कभी कभी यूपीएससी ऐसे प्रश्न पूछता है, ठीक है, यूपीएससी ऐसे प्रश्न पूछ लेता है। ये जो मैं आपको इसका पीडीएफ दूंगा या किसी भी कोर्स में आपको जो ये पीडीएफ मिलता है उसमें इसका डिटेल्ड करेंट अफेयर हम देते हैं, ठीक है ना। तो चाहे ro aro का कोर्स आप ले रहे हैं या कोई भी कोर्स, जैसे बीओ का कोर्स चल रहा है, तो उसमें जो भी पीडीएफ मिलेगा बस आप पढ़ते रहिए उसको। मटेरियल इतना है कि आप हर हाल में पास कर जाएंगे और लास्ट में आपको पढ़ना ही पड़ेगा। तो आप हमारे ऐप को ias prep academy नाम से सर्च कर सकते हैं और हमारी WEBSITE uppsctarget.com को विजिट कर सकते हैं। वहाँ पे बहुत सारी जो कोर्सेज हैं वो सब आपको मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये डिटेल में जो आपको बता रहा था, हो सकता है कभी आपसे पूछ लिया जाए। ये जो गहिरमाथा समुद्री अभ्यारण्य है ये समुद्री अभ्यारण्य कछुआ प्रजनन के लिए इंपॉर्टेंट है। किसके लिए? कछुआ प्रजनन के लिए इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, वह राज्य जहां न्यूट्रॉन संबंधी परीक्षणों के लिए, यह हमने देख ही लिया है। विश्व धरोहर स्थल सूची में शामिल माउंट एटना, ये भी हम देख चुके हैं। एक प्रश्न यहां पर ये देखिए, Indian National Centre for Ocean, ये नहीं देखा है हमने, माउंट एटना वाला कहां देखा है, इसको देख लेते हैं। विश्व, एक प्रश्न यहाँ पे रिपीट हुआ है, कोई बात नहीं, रिपीट ही हुआ है, छोटा नहीं है। विश्व धरोहर स्थल की सूची में शामिल माउंट एटना किस देश में स्थित है? तो माउंट एटना जो स्थित है वो कहां पर स्थित है? इटली में स्थित है। ए ऑप्शन इसका करेक्ट है। मैप खोलिए, एटलस उठाइए और इसकी लोकेशन इसी समय देखिए, आप वीडियो पॉज करिए। पढ़ने का जो तरीका है उसको सीखिए, यहां कोई रटा नहीं पाएगा। मुझे क्या जानकारी है यह आपके काम नहीं आएगी, आप उसको देखिए। मुझे तो दिख रहा है माउंट एटना कहां है। कॉकेसस के बाहर इटली के सिसिली के पूर्वी तट पर यूरोप का सबसे ऊंचा और सक्रिय ज्वालामुखी है ये। 2013 में इसको यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में जोड़ा गया था। माउंट एटना में आखिरी जो बड़ा विस्फोट हुआ था वो 1992 में हुआ था, करीब 27-28 साल पहले हुआ था, 28 साल पहले। Indian National Centre for Ocean Information किस केंद्रीय मंत्रालय के अधीन कार्य करता है? तो ये जो केंद्रीय मंत्रालय है, केंद्रीय पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय, उसके अधीन काम करता है Indian National Centre for Ocean Information. ठीक है, हैदराबाद में स्थित Indian National Centre for Ocean Information Services जो है ये पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के अधीन कार्य करता है। भारतीय पूर्व चेतावनी केंद्र की स्थापना 2007 में की गई थी, ये भी ध्यान रखिएगा। 2007 में की गई थी, ये भी ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। जो चेतावनी केंद्र की स्थापना की गई थी, एक बार ये प्रश्न पूछा गया था। वह देश जिसके सहयोग से भारत द्वारा मिशन इंद्रधनुष संयुक्त वायु सेना युद्धाभ्यास का आयोजन किया गया, तो ये देश है यूनाइटेड किंगडम। अभी मैंने जब डिस्कस किया था तो आपको बताया था, ठीक है ना। गरुड़ कमांडो फोर्स, भारत के 42 लड़ाकों ने इसमें भाग लिया था, ठीक है। यूनाइटेड किंगडम के लगभग 36 और भारत के गरुड़ कमांडो फोर्स के 42 लड़ाकों ने इसमें भाग लिया था। इस्पात उपभोग के मामले में भारत का विश्व में स्थान क्या है? तो उपभोग के मामले में तीसरा स्थान है। सी ऑप्शन यहां पर करेक्ट है। चीन का प्रथम स्थान है उपभोग के मामले में, अमेरिका का द्वितीय स्थान है और भारत का तीसरा स्थान है, ध्यान रखिएगा। आगे एक वीडियो आपको मिलेगा, उसमें सारा ये डेटा जो है वो हम डिस्कस करेंगे, ठीक है, उसका पीडीएफ भी हम आपको दे देंगे। चलिए अगला प्रश्न, वह राज्य जिसके द्वारा प्रमुख जल संरक्षण परियोजना जलयुक्ता शिवार को समाप्त करने की घोषणा की गई, किस राज्य से रिलेटेड है वह राज्य? तो वह राज्य है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने इसको समाप्त कर दिया।
जल संरक्षण ये परियोजना थी, 2014 से ये चल रही थी। नहर, बांध और इन सारी चीजों को जहाँ पे मतलब सूखा वाले क्षेत्र है ना महाराष्ट्र में, तो वहाँ की जल की कमी को दूर करने के लिए इसको चलाया जा रहा था। विदर्भ एरिया जो है, मराठवाड़ा है, वहां पर। तो ये बहुत मतलब ये महाराष्ट्र को आप देखेंगे तो मुंबई ही महाराष्ट्र में नहीं है। मैं बार बार आपको बताता हूँ कि मुंबई तो बड़ा ग्लैमरस है पूरे भारत में सबसे ज्यादा, लेकिन अगर आप थोड़ा सा इधर उधर बढ़ेंगे तो 52% एरिया तो वहाँ सूखाग्रस्त है, बहुत खराब स्थिति है। किसानों की जो सबसे ज्यादा आत्महत्या की घटनाएं होती हैं वहीं होती हैं। प्रधानमंत्री महाथिर मोहम्मद ने राजनीतिक अस्थिरता के कारण पद से इस्तीफा दे दिया, उनका संबंध किस देश से है? तो ये प्रधानमंत्री थे, इन्होंने इस्तीफा दे दिया। ये मलेशिया के प्रधानमंत्री थे, अपने पद से इस्तीफा दिया इन्होंने राजनीतिक अस्थिरता के कारण। गठबंधन में अस्थिरता उत्पन्न हुई, इसके कारण से इन्होंने दिया। और अभी जो ये पूछा इसलिए जा रहा है, धारा 370 जो जब हटाई गई थी कश्मीर से संबंधित, हम इंडिया की बात कर रहे हैं, तो उसको इन्होंने बड़ा विरोध किया था, तो गलत बातें इन्होंने की थी मेरे ख्याल से, इसीलिए इनको इस्तीफा देना पड़ा। खैर ये मजाक की बात है। तो भारत सरकार का जब इन्होंने विरोध किया तो भारत सरकार ने कहा ठीक है, तो मलेशिया से हमारे यहाँ आता था पाम तेल, ठीक है, तो पाम तेल के आयात को बंद कर दिया। और भी कहा ठीक है और हम आगे विचार करेंगे। फिर कई और व्यापारिक चीजों के आयात को इन्होंने बंद किया। इनकी हालत खराब हो गई थी। हाल ही में किस समिति ने असम समझौते के खंड 6 के कार्यान्वयन पर रिपोर्ट प्रस्तुत की? यह समिति है न्यायमूर्ति बीके शर्मा समिति। बी ऑप्शन इंपॉर्टेंट है, आपसे बी ऑप्शन सही है, आपसे पूछा जा सकता है ये इंपॉर्टेंट है कि बीके शर्मा समिति का संबंध किससे है निम्नलिखित में से, ऐसे पूछा जा सकता है, उल्टा प्रश्न भी बन सकता है। हाल ही में किस देश के द्वारा एशियाई शेर संरक्षण परियोजना प्रारंभ की गई? तो ये भारत के द्वारा प्रारंभ की गई है। बी ऑप्शन इसका करेक्ट ऑप्शन है। और हमारा जो वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय है उसने ये परियोजना शुरू की है। दुनिया का इसमें दुनिया की आखिरी रेंज मुक्त एशियाई शेर, एशियाटिक लायन आबादी और इसके साथ जुड़े पारिस्थितिक तंत्र के संरक्षण के लिए काम करना है इसका उद्देश्य इस परियोजना का। एशियाई शेरों को IUCN की रेड सूची के तहत लुप्त प्राय श्रेणी में सूचीबद्ध किया गया है, ध्यान रखिएगा। भारतीय रेलवे द्वारा अनाधिकृत पैकेज्ड ड्रिंकिंग वाटर बिक्री की रोकथाम के हेतु कौन सा ऑपरेशन चलाया गया? तो ऑपरेशन प्यास है, बिल्कुल मत भूलिएगा। यूपी कमीशन का कोई भी एग्जाम देने वाले बिल्कुल ना भूलें, यूपीएससी के लिए भी इंपॉर्टेंट। अनाधिकृत पैकेज्ड ड्रिंकिंग वाटर, आपने देखा होगा कई बार डुप्लीकेट वाटर आपको ट्रेन में जब आप यात्रा कर रहे होते हैं मिलता है, ठीक है। आपसे पूछेंगे दूसरा नहीं है तो पहले वही देगा, बाद में वो बिस्लरी भी रखा रहता है, ऐसा मैंने तो कई बार देखा है। तो अनाधिकृत पैकेज ड्रिंकिंग वाटर की बिक्री बंद हो जाए, इसके लिए ऑपरेशन प्यास चलाया गया। अगला प्रश्न, भारतीय रेलवे द्वारा हिंदी भाषा आधारित आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस चैट बॉट सेवा प्रारंभ की गई, इसका नाम क्या है? तो इसका नाम है चैट बॉट सेवा जो ये प्रारंभ की गई है, इसका नाम है 1 मिनट, आस्क दिशा, बी ऑप्शन इसका करेक्ट है, आस्क दिशा। एक्चुअली एक क्वेश्चन ऊपर छूट गया है इसलिए, ठीक है। तो आस्क दिशा जो उसको मैं अभी डिस्कस किए ले रहा हूं। आस्क दिशा 24/7 वर्क करेगा और इससे वॉइस एनेबल्ड सॉफ्टवेयर के जरिए इसमें आप सवाल पूछ सकते हैं, उधर से वो जवाब देगा। कृषि और फार्मा उत्पादों, अब इसके ऊपर का प्रश्न हम देख रहे हैं 72 नंबर। कृषि और फार्मा उत्पादों को स्टोर करने के लिए दुनिया की सबसे बड़ी तापमान नियंत्रित सुविधा का प्रारंभ किस हवाई अड्डे पर किया गया? यह हवाई लिखा है, यह हवाई होगा। किस हवाई अड्डे पर किया गया? तो छत्रपति शिवाजी अंतर्राष्ट्रीय विमान क्षेत्र जो है वहां पर इसको किया गया है। सी ऑप्शन इसका करेक्ट है। और यहाँ पर जो कोल्ड जोन बनाया गया है इसमें 700 टन से अधिक कार्गो धारण करने की क्षमता है। वर्तमान समय में छत्रपति शिवाजी अंतर्राष्ट्रीय विमान क्षेत्र अंतर्राष्ट्रीय वायु परिवहन संघ यानी IATA के द्वारा जो मान्यता प्राप्त हवाई अड्डे हैं उनमें से अकेला एकमात्र हवाई अड्डा है जहां पर इतनी क्षमता है कार्गो को रखने की, जिसको मतलब कोल्ड जोन जो बनाया गया है। केंद्रीय रक्षा मंत्रालय द्वारा प्रस्तावित नए सेना मुख्यालय का नामकरण क्या किया गया? नामांतरण ये नहीं, नामकरण होगा। नामकरण ये क्या किया गया है? तो इसका नाम रखा गया है, क्या नाम रखा गया है? थल सेना भवन। क्या नाम रखा गया है? थल सेना भवन। सी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट है। हमारे जो रक्षा मंत्री हैं कौन है? राजनाथ सिंह। उन्होंने इसकी आधारशिला रखी और इस इमारत का नाम रखा थल सेना भवन। ये जो भवन होगा वो बहुत बड़ा है, 39 एकड़ में ये फैला होगा और नौसेना और वायुसेना को एकीकृत, थल सेना, नौसेना, वायुसेना सबको एकीकृत करने के लिए जो चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ का सृजन किया गया है, बिपिन रावत जी पहले हमारे CDS हैं, तो उनका कार्यालय यहीं पर होगा। केंद्रीय रक्षा मंत्रालय द्वारा प्रस्तावित जो यह है, ठीक है। केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस प्रतिवर्ष किस तिथि को मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 24 फरवरी को, ठीक है ना। कब मनाया जाता है? 24 फरवरी को। और ये केंद्रीय उत्पाद शुल्क अधिकारियों और आबकारी विभाग के कर्मचारियों को अपने कर्तव्य पालन और योगदान को चिन्हित करने के लिए मनाया जाता है। लेकिन अब कहाँ कोई कर्तव्य पालन करता है। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के तीनों प्रारूपों में 100 मैच खेलने वाले विश्व के पहले खिलाड़ी कौन है? तो ये है राज टेलर, न्यूजीलैंड के। तीनों प्रारूप यानी कि वनडे, टेस्ट और 2020 T20, तो इन सब में 100 मैच खेलने वाले ये पहले खिलाड़ी बन गए हैं। न्यूजीलैंड के हैं और न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम के ये पूर्व कप्तान रह चुके हैं, बल्लेबाज हैं ये राज टेलर।
और रास टेलर भारत के खिलाफ अपना 100वां टेस्ट मैच जब खेल रहे थे तो ये रिकॉर्ड उन्होंने बनाया कि तीनों प्रारूपों में वो खेल चुके। वैसे देखा जाए तो ये इंडियन प्रीमियम लीग जो होती है ना, उसमें रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की तरफ से ये खेलते हैं। हो सकता है कहीं पूछ लिया जाए, अगर पेपर सेटर क्रिकेट प्रेमी हुआ या पुराना क्रिकेटर रहा हो तो हो सकता है। केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय द्वारा किस मुगल शासक की कब्र का पता लगाने के लिए भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के पैनल का गठन किया गया है? बड़ा इंपॉर्टेंट प्रश्न है क्योंकि ये हिस्ट्री से भी रिलेटेड है और ये है दारा शिकोह महोदय। दारा शिकोह महोदय मुगल राजकुमार थे दारा शिकोह ना, 1615 से 1659 के बीच में ये रहे। इनकी कब्र का पता लगाने के लिए भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के 7 सदस्यीय पैनल का गठन किया गया। दारा शिकोह मुगल सम्राट शाहजहां के बड़े बेटे थे, जिनका उत्तराधिकार संघर्ष हुआ था औरंगजेब के साथ, और औरंगजेब ने इनकी हत्या कर दी थी। सही बात है ना, औरंगजेब ने इनकी हत्या कर दी थी, आप लोग जानते होंगे। तो औरंगजेब ने हत्या, अब इनकी कब्र ढूंढी जा रही है आज। ठीक है, बढ़िया है, ये लकी लोग हैं, मरने के बाद भी इंपॉर्टेंट हैं। अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस के अवसर पर बयाद गालिब नामक समारोह का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये समारोह आयोजित किया गया कोलकाता में। डी ऑप्शन इसका करेक्ट है। 21 फरवरी 2020 की बात है। अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस के अवसर पर मिर्जा गालिब के कोलकाता आने के उपलक्ष्य में बयाद गालिब नामक समारोह का आयोजन किया गया। यह कार्यक्रम पश्चिम बंगाल स्थित उर्दू अकादमी जो है उसके द्वारा आयोजित किया गया। और मिर्जा गालिब के बारे में अगर बात की जाए कि कोलकाता में क्यों किया गया, तो कोलकाता में इसलिए किया गया क्योंकि कोलकाता ये 20 फरवरी 1828 को आए और अक्टूबर 1829 तक वहां पर रहे थे। ठीक है, कोलकाता में किराए पर रहते थे ये। देखिए, जब लोग कुछ महत्वपूर्ण काम कर जाते हैं ना, तो वो किराए पे रहे थे वो भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। वह राज्य जिसके राज्य पक्षी को अंतर्राष्ट्रीय प्राकृतिक संरक्षण संघ IUCN red list में गंभीर रूप से लुप्तप्राय प्रजातियों के तहत सूचीबद्ध किया गया है, तो ये राज्य है राजस्थान। और यहाँ पर इंपॉर्टेंट है उस पक्षी का नाम, उस पक्षी का नाम है great Indian bustard. Bengal florican great Indian bustard Rajasthan का राज्य पक्षी है, इसको रेड लिस्ट में शामिल किया गया है। एशियाई हाथी भारत में राष्ट्रीय विरासत पशु के रूप में जाना जाता है, ये एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन। लेकिन ग्रेट इंडियन बस्टर्ड और बंगाल फ्लोरिकन अस्थायी निवास के नुकसान के कारण लुप्तप्राय प्रजाति के रूप में सूचीबद्ध है। अगला प्रश्न, वह देश जिसके द्वारा हाल ही में भोजन आपूर्ति सुनिश्चित करने के लिए खाद्य ग्रह पुरस्कार स्थापित किया गया। ये खाद्य ग्रह पुरस्कार जो है इसको अंग्रेजी में कहते हैं फूड प्लेनेट अवार्ड। खाद्य ग्रह पुरस्कार मैंने इसलिए कर दिया, हो सकता है गूगल ट्रांसलेशन किया जाए और आपसे पूछा जाए तो आप जानते जानते ना गलत करें। फूड प्लेनेट अवार्ड है, उसी को मैं कह रहा हूं। और ये जो है इसका सही उत्तर क्या है मैं आपको बता रहा हूं। ये स्वीडन ने इसको किया है। स्वीडन द्वारा प्रतिवर्ष प्रदान किया जाने वाला ये 1 मिलियन अमेरिकी डॉलर, बहुत ज्यादा पैसा होता है, 1 मिलियन अमेरिकी डॉलर। बताइएगा कितने रुपए होते हैं इसमें, कमेंट करके जो बताएगा उसको मैं क्या करूंगा, उसको मैं कुछ इनाम दूंगा, ठीक है। वो मुझसे जो बताएगा वो फिर मुझसे व्हाट्सएप पे संपर्क करेगा, तो उसको मैं एक पुरस्कार दूंगा। अब वो पुरस्कार क्या होगा, अब वो कुछ महत्वपूर्ण पुरस्कार होगा। आप लोग अगर कमेंट वमेंट करेंगे तो मैं उनमें से छांट के पुरस्कार दूंगा। आज से मैंने ये सोचा है, है ना। और पसंद आता है तो आप लोग लाइक वाइक तो करते ही रहते हैं, लेकिन इसको लाइक शेयर आप जब करते हैं ना तो मुझे थोड़ा सा प्रोत्साहन मिलता है। ये जो पुरस्कार है, ये पुरस्कार उस्कार क्यों किए जाते हैं? ये इसीलिए दिए जाते हैं कि लोग ऐसा काम करें। तो आप मुझे पुरस्कार यही दे सकते हैं कि आप ये मेरी पोस्ट को या जो भी है इसको ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, ठीक है, यूट्यूब पे, ठीक है। जिन्होंने परचेज किया है वो क्यों शेयर करेंगे। वर्तमान समय में विश्व की जनसंख्या कितनी है? 7.8 बिलियन। और ऐसे में खाद्य की समस्या 2050 तक 10 मिलियन हो जाएगी, तो और खाद्य की समस्या, 10 बिलियन जनसंख्या को खाना कहां से मिलेगा? तो भोजन की बर्बादी ना हो उसको कम करने के लिए, खाने की आदतों को सुधारने के लिए, और मैं आप लोगों को भी कह रहा हूं, खाना उतना ही घर में बनवाइए या बनाइए जितना जरूरी हो, अगर बचे तो किसी भूखे को, किसी गरीब को दीजिए, जिससे कि उसका पेट भरे और बर्बादी ना हो। तो ये पुरस्कार स्वीडन सरकार ने शुरू किया है। सी ऑप्शन यहां पर सही है। उत्तर दीजिएगा, पुरस्कार मिलेगा। महाराष्ट्र सरकार द्वारा मछली की किस प्रजाति के प्रजनन केंद्रों को नष्ट करने के आदेश जारी किए गए? तो यह है थाई मांगुर। थाई मांगुर बहुत ही गंदी परिस्थितियों में इसका प्रजनन किया जाता है, ये मछली पाली जाती है, तो ये पारिस्थितिक तंत्र में अन्य मछलियों के लिए खतरा है और इसको खाने वाले भी बीमार हो सकते हैं। बहुत ही गंदे परिस्थितियों में इसको किया जाता है। तो 2000 की बात है, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने थाई मांगुर मछली प्रजनन केंद्रों के संचालन पर प्रतिबंध लगाया था। और अभी हाल में 2020 में, ये 21 फरवरी की बात है, तो 21 फरवरी को जो महाराष्ट्र की गवर्नमेंट है, महाराष्ट्र की गवर्नमेंट ने भी इस पे प्रतिबंध लगा दिए कि इसका प्रजनन नहीं किया जाएगा। निम्नलिखित में से केंद्रीय मानव संसाधन मंत्रालय द्वारा centre for research and education in data science की स्थापना की जाएगी कहां पर? तो ये की जाएगी आईआईटी पलक्कड़ में। कहां पर? आईआईटी पलक्कड़ में। डी ऑप्शन सही है। और इस सेंटर का नाम centre for research and education in data science रखा गया है और यह अनुसंधान केंद्र राष्ट्र के नागरिकों के डेटा संग्रहण से संबंधित अनुसंधान कार्य का निष्पादन करेगा। प्रथम खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का राष्ट्रीय स्तर पर आयोजन कहाँ किया गया? तो ये किया गया भुवनेश्वर, उड़ीसा में। आज की सुबह की अगर करंट अफेयर की क्लास आपने देखी होगी तो इसमें मैंने आपको बताया है कि किसने जीता है सबसे ज्यादा, मतलब प्रथम स्थान किस राज्य को मिला है। तो इसको आपको करंट की क्लास आज ही की देखेंगे, यानी आज की बात मैं कर रहा हूँ 3 मार्च की, तो उसमें ये इंक्लूड है।
चलिए अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मातृभाषा दिवस प्रतिवर्ष किस तिथि को आयोजित किया जाता है? तो यह आयोजित किया जाता है 21 फरवरी को। डी ऑप्शन इसका करेक्ट है। और इस दिवस का उद्देश्य भाषाई और सांस्कृतिक विविधता और बहुभाषावाद को बढ़ावा देना है। बहुभाषावाद, ठीक है, मल्टीलिंगुअलिज्म को बढ़ावा देने के लिए यह आयोजित किया जाता है। यह दिवस संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक, वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन, ठीक है, यूनेस्को जिसको आप कहते हैं, उसके द्वारा पहली बार 1999 में मनाया गया था, आयोजित किया गया था, तब से यह मनाया जा रहा है। अगला प्रश्न, राष्ट्रीय जलमार्ग अधिनियम 2016 के लागू होने के साथ देश में जलमार्गों की संख्या कितनी हो गई? तो ये 111 जलमार्ग, सी ऑप्शन इसका करेक्ट है। वैसे पहले 3-4 जलमार्ग आप जानते रहते थे, है ना, 4-5 जो भी आप जानते थे, तो अब 111 जलमार्ग हो गए हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। इलाहाबाद से हल्दिया वाला प्रथम था, ठीक है, और सदिया से दुबरी वाला दूसरा था, ऐसे ही आप महत्वपूर्ण जानते थे। इलाहाबाद से हल्दिया वाला जो जलमार्ग है उसकी लंबाई क्या है ये आप हमको बताएंगे, इस पे भी पुरस्कार मिलेगा। देखिए आप लोग पार्टिसिपेट करेंगे तो मैं कुछ आपके लिए अच्छा करूंगा। सदिया से धुबरी वाले की लंबाई 891 किलोमीटर है और इलाहाबाद से हल्दिया वाले की लंबाई कितनी है मुझे नहीं पता, तो इलाहाबाद से हल्दिया वाले की जो मुझे नहीं पता वो आप बताएंगे, ठीक है। अगला प्रश्न, वह भारतीय राज्य जिसके द्वारा आईएनएस विराट के रूपांतरण के लिए संयंत्र स्थापना को मंजूरी दी गई, तो ये महाराष्ट्र है। महाराष्ट्र ने आईएनएस विराट के रूपांतरण के लिए संयंत्र की स्थापना को मंजूरी दी है। बी ऑप्शन इसका करेक्ट है। सबसे लंबे समय तक सेवारत रहा है ये विमान वाहक आईएनएस विराट, इसका रूपांतरण किया जाना है। तो भारत का प्रथम समुद्री संग्रहालय सह समुद्री साहसिक केंद्र इस पे बनाया जाएगा और ये जहाज नौकायन और जो अन्य चीजें इससे रिलेटेड है, स्कूबा डाइविंग, इससे अनुभव प्रदान करने और जैव विविधता केंद्र और समुद्री साहसिक केंद्र की मेजबानी करेगा। आईएनएस विराट वर्ष 2017 में रिटायर्ड हो गया था और वर्तमान समय में मुंबई के नौसेना डॉकयार्ड में स्थित है, वहीं पर खड़ा है, आराम कर रहा है। निम्नलिखित में से किस राज्य में बंगाल ईस्टर्न फ्रंटियर रेगुलेशन के तहत इनर लाइन परमिट में संशोधन किया गया? तो ये संशोधन किया गया कहाँ पे? मेघालय में। बी ऑप्शन इसका करेक्ट है। इनर लाइन परमिट क्या होता है? भारत सरकार द्वारा किसी भारतीय नागरिक को संरक्षित क्षेत्र में सीमित समय के लिए आंतरिक यात्रा की मंजूरी देने हेतु जारी किया जाने वाला एक दस्तावेज है ये। फिर से सुनिए, भारत सरकार द्वारा किसी भारतीय नागरिक को संरक्षित क्षेत्र में सीमित समय के लिए आंतरिक यात्रा की मंजूरी प्रदान किया करने वाला एक दस्तावेज है। इस दस्तावेज को Bengal Eastern Frontier Regulation Act 1873 के तहत जारी किया जाता है। मेघालय मंत्रिमंडल ने मेघालय निवासी संरक्षा और सुरक्षा अधिनियम 2016 यानी Meghalaya Resident Safety and Security Act MRSSA MRSSA 2016 में संशोधन को अभी मंजूरी प्रदान की है। ठीक है, ध्यान रखिएगा। इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट द्वारा प्रकाशित world wide education for the future index में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ? तो यह स्थान प्राप्त हुआ है 35वां। सी ऑप्शन इसका सही है। यह इंडेक्स इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट द्वारा प्रतिवर्ष प्रदान किया जाता है और इस वर्ष भारत को 5 रैंक की उछाल के साथ यह स्थान प्राप्त हुआ है। पहले 40वां स्थान इसका हुआ करता था, 40वीं रैंक थी, अब इसकी 35वीं रैंक है। स्वदेश दर्शन योजना के तहत सम्मिलित पेरेन कोहिमा वोखा परियोजना का संबंध निम्नलिखित में से किस पूर्वोत्तर राज्य से है? तो पेरेन कोहिमा वोखा परियोजना का संबंध है नागालैंड से। डी ऑप्शन इसका करेक्ट है, नागालैंड। ठीक है, नागालैंड। और केंद्रीय पर्यटन मंत्रालय के द्वारा ये स्वदेश दर्शन की परियोजना ये चलाई जा रही है और इसके मतलब इसमें जो इस परियोजना के तहत जो धनराशि है, अनुदान राशि 9736 करोड़ रुपए है। जनजातीय पर्यटक गांव, इकोलॉग हट्स और ओपन एयर थिएटर, जनजातीय कायाकल्प केंद्र, कैफेटेरिया, हेलीपैड, पर्यटक व्याख्या केंद्र, ये सारी चीजें इसके अंतर्गत उपलब्ध कराई जाएंगी। और 2014-15 से ये चल रही है। तो ये नागालैंड में जो चल रही है पेरेन कोहिमा वोखा परियोजना। 20 फरवरी को निम्नलिखित में से किन राज्यों का स्थापना दिवस मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है अरुणाचल प्रदेश और मिजोरम का। ठीक है, अरुणाचल प्रदेश का ये 48वां है, अरुणाचल प्रदेश का ये देखा जाए तो 48वां है और मिजोरम का ये 33वां है। जोड़ लीजिए कि कब कब ये राज्य स्थापित हुए थे। भारत में किस हवाई अड्डे को प्रथम सिंगल यूज प्लास्टिक मुक्त हवाई अड्डा घोषित किया गया? तो ये इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है नई दिल्ली का, जो उसी को किया गया है। सिंगल यूज प्लास्टिक अब यहाँ पर नहीं यूज होगी, ठीक है, और ये इससे मुक्त हो जाएगा। और यहाँ पर अगर किया गया है तो इसका प्रभाव भी बहुत होगा, क्योंकि 68.5 मिलियन यात्री यहाँ पर साल भर में आते जाते हैं, तो पानी पियेंगे, कुछ खाएंगे पियेंगे, कोई भी सामान लेंगे, तो अगर ये बैन लगाया जाएगा तो बहुत इफेक्ट पड़ेगा। एथनोलॉग द्वारा प्रकाशित नवीनतम रिपोर्ट के अनुसार हिंदी भाषा का अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बोलने का क्रम क्या है? तो ये तृतीय भाषा है जो सबसे ज्यादा बोली जाती है। प्रथम स्थान पर इसमें जो है वो मंदारिन है, द्वितीय स्थान पर अंग्रेजी है और तीसरे स्थान पर कौन सी है? हिंदी भाषा है। अगला प्रश्न, केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा हाल ही में भारत के नवगठित विधि आयोग की स्थापना को स्वीकृति प्रदान की गई। कैवां? तो 22वां ये विधि आयोग गठित किया गया है, 22वें को ये अभी स्वीकृति प्रदान की गई है। ठीक है, और इसमें एक पूर्णकालीन अध्यक्ष होंगे और 4 सदस्य इसके होंगे। 1 + 4 याद रखिएगा, 5 लोग इसमें होंगे, एक अध्यक्ष 4 सदस्य। गैर संवैधानिक निकाय है ये, समय समय पर इसको गठित किया जाता है। पहली बार 1955 में गठित किया गया था, ध्यान रखिएगा।
है ना, और हर 3 साल के लिए किया जाता है। संस्कृत को राज्य की दूसरी आधिकारिक भाषा घोषित करने वाला राज्य कौन है? तो यह है हिमाचल प्रदेश। बी ऑप्शन इसका करेक्ट है। हिमाचल प्रदेश ने हिंदी के साथ में संस्कृत को दूसरी राजभाषा घोषित कर दिया है। और ये अभी मतलब स्टेट गवर्नमेंट को क्या करना पड़ता है, इसके लिए विधेयक पास करना पड़ता है। जनवरी 2010 में उत्तराखंड सरकार ने संस्कृत को दूसरी आधिकारिक राजभाषा बनाया था, अब हिमाचल प्रदेश ने भी बना दिया है। तो ये दोनों स्टेट ध्यान रखिएगा, आपसे पूछा जा सकता है कहाँ कहाँ ऐसा है। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा प्रथम अरब देश है जिसके द्वारा हाल ही में परमाणु ऊर्जा संयंत्र के परिचालन में लाइसेंस जारी किए गए हैं? तो यह है संयुक्त अरब अमीरात। डी ऑप्शन इसका करेक्ट है। संयुक्त अरब अमीरात द्वारा अपने प्रथम परमाणु ऊर्जा संयंत्र के लिए परिचालन लाइसेंस जारी किए गए और ये जो परिचालन लाइसेंस है ये कोरिया इलेक्ट्रिक पावर कॉरपोरेशन द्वारा निर्मित बराक परमाणु ऊर्जा संयंत्र अबू धाबी के लिए जारी किया गया है। ठीक है, और इस पहल से संयुक्त अरब अमीरात परमाणु ऊर्जा प्लांट संचालित करने वाला उस क्षेत्र का पहला अरब देश बन जाएगा, मतलब पहला अरब देश ही हो जाएगा। भारतीय रेलवे द्वारा हाल ही में तीसरी कारपोरेट ट्रेन सेवा का संचालन शुरू किया गया, इसका नाम क्या है? तो इसका नाम है Kashi Mahakal express. A option इसका करेक्ट है। इसके पहले और दो चल चुकी हैं, और दिल्ली लखनऊ के बीच में एक चली और मुंबई अहमदाबाद के बीच में, तो एक लखनऊ दिल्ली के बीच में चली और एक मुंबई और अहमदाबाद के बीच में चली। अब तीसरी हो जाएगी काशी महाकाल एक्सप्रेस। तो काशी महाकाल एक्सप्रेस का संचालन जो है ये भी कारपोरेट ट्रेन सेवा मॉडल के आधार पर किया जा रहा है। 100 रेलवे रूट पर 150 ट्रेनें संचालित की जानी है, तो इन्हीं में ये सब संचालन हो रहा है। हाल ही में भारत के परमाणु ऊर्जा आयोग द्वारा नवीनतम लिथियम भंडार की खोज कहाँ की गई है? तो ये लिथियम भंडार कहाँ पर खोजा गया है? ये खोजा गया है कर्नाटक में। ए ऑप्शन इसका सही है। कर्नाटक में पड़ता बेंगलुरु जो है ना, बेंगलुरु के 100 किलोमीटर के पास में एक मांड्या गांव पड़ता है, मांड्या गांव। तो मांड्या जो गांव है, मांड्या गांव में इसको खोजा गया है। 14,100 टन का लिथियम रिजर्वेशन है वहीं पे इसको पाया गया कि वहां पे ये भंडार है। और इलेक्ट्रिक वाहन की जो बैटरी बनती है उसमें लिथियम का उपयोग किया जाता है। तो हमारे यहाँ भी इलेक्ट्रिक सब काम चल रहा है ना ई वाहनों का, तो उसी में ये हमारे लिए बहुत अच्छा रहेगा, भविष्य हमारा इसमें अच्छा। वैसे बहुत कम मात्रा मिली है, इतना कम मात्रा है कि अब क्या बताया जाए। लेकिन जैसे अब चिली में जो है वो 8.6 मिलियन टन है और यहाँ पे 14,100 टन है, बहुत अंतर है, लेकिन जो है कम से कम कुछ तो है। केंद्रीय कपड़ा मंत्रालय द्वारा कला कुंभ 2020 का आयोजन कहाँ किया गया? तो कला कुंभ 2020 का आयोजन कहाँ किया गया? नई दिल्ली में। सी ऑप्शन इसका करेक्ट है।
केंद्रीय कपड़ा मंत्रालय के द्वारा किया गया, क्षेत्रीय कपड़ा हस्तशिल्प को बढ़ावा देने के लिए किया गया है। चलिए अगला प्रश्न, Kaladan multi modal transit transport project का संबंध किस देश से है? तो ये म्यांमार से रिलेटेड है। ठीक है, Kaladan multi modal transit transport project Bharat के पूर्वोत्तर क्षेत्र में आर्थिक विकास को बढ़ावा देने के लिए एक वैकल्पिक मार्ग परिवहन परियोजना है और यह परियोजना भारत और म्यांमार के बीच में आर्थिक, वाणिज्यिक और राजनीतिक संपर्कों को बढ़ावा देगी। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। और इस बहुउद्देशीय परियोजना का उद्देश्य भारत की जो पूर्वी बंदरगाह हैं उन बंदरगाहों से म्यांमार की ओर जहाजों का संचालन करना है, सामान भेजने के लिए, इससे और संबंधों को भी बढ़त मिलेगी। अगला प्रश्न, भारत में पहली बार संयुक्त राष्ट्र जैव विविधता शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया, यह आयोजन कहां पर किया गया? तो यह आयोजन किया गया है गांधीनगर में और गांधीनगर है गुजरात में। सी ऑप्शन इसका करेक्ट है। और इस शिखर सम्मेलन में प्रवासी स्तनधारी, गोबी बालू, फारसी तेंदुआ और यूरियल जो है जिसको जंगली भेड़ कहते हैं, इन पे चर्चा की गई है। और यह आयोजन पारिस्थितिक तंत्र में बदलाव के कारण जो विलुप्त हो रहे हैं स्तनधारी और कीट पतंगे, उन पर चर्चा करता है, उसी पे मतलब चर्चा इसमें की गई है। हाल ही में किस राज्य सरकार ने ओलंपिक खेलों में स्वर्ण पदक विजेताओं को 6 करोड़ की नकद राशि प्रदान करने की घोषणा की? तो यह सरकार है हरियाणा। सी ऑप्शन इसका करेक्ट है। अगर कोई ओलंपिक खेलों में स्वर्ण पदक जीतेगा तो 6 करोड़ रुपए की नकद राशि इसको प्रदान की जाएगी उस खिलाड़ी को। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान समय में किस केंद्रीय प्रशासनिक न्यायाधिकरण, जिसको कैट कहते हैं, है ना, CAT, central administrative tribunal, CAT, तो इसके तहत जम्मू कश्मीर की सेवाएं उपलब्ध कराई जाती हैं, जम्मू कश्मीर को सेवाएं उपलब्ध कराई जाती हैं, तो ये अभी कराई जाती हैं चंडीगढ़ के द्वारा। ठीक है, ए ऑप्शन जो चंडीगढ़ का है प्राधिकरण, उसी के न्यायाधिकरण, उसी के तहत उपलब्ध कराई जाती हैं वर्तमान समय में। ठीक है, चंडीगढ़ बेंच को जम्मू कश्मीर की केंद्रीय सेवाओं हेतु केंद्रीय प्रशासनिक प्राधिकरण के रूप में नियुक्त किया गया है। प्रशासनिक न्यायाधिकरण की स्थापना संविधान का जो 42वां संशोधन था उसके माध्यम से की गई थी, ये भी ध्यान रखिएगा। 42 जो अमेंडमेंट था उसी कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट, उसके तहत ये किया गया था। अटल भूजल योजना हेतु निम्नलिखित में से किसके द्वारा ऋण उपलब्ध कराया जाएगा? तो ये विश्व बैंक ऋण दे रहा है। डी ऑप्शन इसका सही है, डी, विश्व बैंक, वर्ल्ड बैंक इसके लिए ऋण प्रदान कर रहा है, है ना। और भूजल संस्थानों को मजबूत करना इसका प्रमुख उद्देश्य है। विश्व बैंक द्वारा जो ये परियोजना है इसके अंतर्गत उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटक, हरियाणा, इन राज्यों को इसमें शामिल किया गया है। और ये था इसका लास्ट प्रश्न। 104 प्रश्न हमने डिस्कस किए, जो और प्रश्न हमको मिलेंगे हम आगे उसको शामिल कर लेंगे। फिलहाल ये हो गए हैं जितने भी इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं, और इसको आप करिए, पीडीएफ आप इसको हम दे देंगे, आपकी लॉगिन आईडी पासवर्ड पर पहुंच जाएगा। बाकी ro aro 2016 का कोर्स लॉन्च हो चुका है इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं, ज़्यादा इसमें टाइम नहीं है। 6 मार्च से इसका फुल कोर्स स्टार्ट हो जाएगा जीएस और हिंदी का, और जो टेस्ट सीरीज़ है वो 11 मार्च से स्टार्ट हो रही है, ठीक है ना। टेस्ट सीरीज़ में भी आपको वैल्यू एडेड मटेरियल दिया जाएगा, करंट अफेयर और जो भी सामग्री लगेगी ये इंपॉर्टेंट है उसको सब प्रोवाइड हम करा देंगे। तो और फिर पीसीएस का कोर्स भी हम लॉन्च करने जा रहे हैं। आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर लीजिए, ias prep academy आप सर्च कीजिए, और किस पे सर्च करेंगे, प्ले स्टोर पे, वहाँ पर ये ऐप आपको मिल जाएगा। वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें अब ऐड कर दी हैं, नया अपडेट आया है, तो अब धीरे धीरे और भी सुविधाएं यहाँ पर बढ़ा दी जाएंगी। Thank you very much, all the best.